लास्ट वीडियो के अंदर हम DEGETEAL MARKETING इंट्रोडक्शन के बारे में देखा था। इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे what is DEGETEAL MARKETING। DEGETEAL MARKETING है क्या? बट DEGETEAL MARKETING को समझने से पहले सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा कि मार्केटिंग क्या है। मार्केटिंग एक ऐसी एक्टिविटी है जिसमें प्रोडक्ट और सर्विसेज को बहुत सारे अलग-अलग मीडियम्स के थ्रू प्रमोट किया जाता है एक ग्रुप ऑफ कस्टमर के बीच में। जैसे कि वो मीडियम हो सकते हैं television, radio, in magazine, newspaper और बहुत सारे अदर तरीके। जैसे कोई क्रॉस रोड पे बैनर लगाया हुआ है, रास्ते पे कोई एडवर्टाइजमेंट छपी हुई है, तो ऐसे बहुत सारे ऑफबीट तरीके हैं जिसके थ्रू भी मार्केटिंग होता है। आइए समझते हैं कि मार्केटिंग एक्चुअली में एक्टिविटी क्या है और इसमें क्या समझा जाता है और फिर हमें मार्केटिंग करना पड़ता है। तो ये किस तरीके से वर्क करता है, मार्केटिंग किस तरीके से वर्क करता है, तो हमें सबसे पहले कस्टमर की रिक्वायरमेंट को समझना पड़ता है। अगर हमें पता है कि कस्टमर की रिक्वायरमेंट क्या है तो उसके बाद हमें हमारी प्रोडक्ट और सर्विसेज को उस रिक्वायरमेंट के मुताबिक कन्वर्ट करना पड़ेगा और फिर हमें एक प्रॉपर मीडियम चूज़ करना पड़ेगा जिस मीडियम के थ्रू हम वो प्रोडक्ट और सर्विसेज को उसके रिलेटेड कस्टमर तक पहुंचा पाए। तो हम कह सकते हैं कि हमने अच्छा मार्केटिंग किया। अगर हम हमारे कस्टमर की रिक्वायरमेंट और नीड को फुलफिल करने में सक्सेस हो जाते हैं तो हम अच्छे मार्केटर हैं ऐसा कहा जाएगा। और एक कंपनी के लिए अगर मार्केटिंग पर्सपेक्टिव से सोचे तो क्या ज़रूरी है समझना। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैंने एक एग्जांपल दिया है जहाँ पर एक कंपनी के पास एक पर्टिकुलर कस्टमर कोई सर्विसेज यूज़ कर रहा है, तो बी कंपनी को सिर्फ ये जानना ज़रूरी नहीं कि पर्टिकुलर कस्टमर को क्या सर्विस नहीं मिल रही है, बट उसको ये भी जानना पड़ेगा कि उसको क्या सर्विस मिल रही है। फॉर एग्जाम्पल अगर एक कंपनी है, अगर मैं आज आपको बात करूँ कि जियो कंपनी, जियो कंपनी ने वही टॉकिंग के प्लान और वही कॉलिंग के प्लान्स और वगैरह अच्छे सर्विसेज में दिए होते तो वो ऑलरेडी वोडाफोन आइडिया, एयरटेल अच्छी तरीके से प्रोवाइड कर रहे थे, बट उसने क्या फोकस किया डेटा पे। उसने अपना पूरा मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज चेंज किया और उसने ये समझा कि क्या उनको, क्या एक्चुअली में कस्टमर को मिल रहा है और क्या कस्टमर को रिक्वायर्ड है, क्योंकि उस टाइम पे डेटा प्लान बहुत ही महँगे थे। तो ये रीज़न था कि वो कंपनी पर्टिकुलर सक्सेस हुई। तो एक कंपनी को सिर्फ ये जानना ज़रूरी नहीं है कि एक कस्टमर को क्या नहीं मिल रहा है, बट उसको ये भी जानना ज़रूरी है कि उसको क्या मिल रहा है, तभी वो अच्छी सर्विसेज और, अ, प्रोडक्ट लेके मार्केट में जाएगी तो कस्टमर उसको welcome करेंगे। सो, ये वो कंपनीज है जिन कंपनीज ने ये कंसेप्ट पे काम किया और ये सारी कंपनीज आप मार्केट में कह सकते हैं सक्सेसफुल है और ये इन सभी कंपनी के पास एक ग्रुप ऑफ और एक नंबर ऑफ कस्टमर है जो इन, इ, इ, इस पर्टिकुलर ब्रांड को आज यूज़ कर रहे हैं। सो, अब आगे देखते हैं कि DEGETEAL MARKETING कंसेप्ट किस तरीके से मार्केट में आया। तो जैसे डिजिटल मार्केट ने, अ, मार्केटिंग ने आज मार्केटिंग करने के पूरे तरीके को ही चेंज कर दिया है।
अगर आज आपके पास एक अच्छी प्रोडक्ट और सर्विसेज है तो वो इनफ नहीं है। बट उस प्रोडक्ट और सर्विसेज की पर्टिकुलर कस्टमर को कब रिक्वायरमेंट है, वो इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आज इंटरनेट और उसका पावर चेंज हो चुका है। ज़्यादातर कस्टमर अगर आज की मैं बात करूँ तो पहले ऐसा था कि हम चार चार अलग अलग शॉप्स को घूमते थे, फिर मोबाइल के बारे में स्टडी करते थे और फिर मोबाइल परचेस करते थे। बट now days user बहुत स्मार्ट हो चुका है। वो पहले इंटरनेट पे जाता है अलग अलग वेबसाइट पे प्राइस कंपेयर करता है, कहाँ पर बेस्ट ईएमआई पे, कहाँ पर बेस्ट सर्विसेज के थ्रू प्रोडक्ट मिल रही और फिर वो मन बनाएगा पर्टिकुलर प्रोडक्ट को परचेस करने का। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि इंटरनेट और उसकी पावर आज चेंज हो चुकी है। सो, मैं DEGETEAL MARKETING की एक छोटी सी हिस्ट्री आपको बताना चाहूँगा। वैसे तो ईयर टू ईयर बहुत सारे चेंजेस आए बट 1990 के अंदर first static display ad launch हुई थी। 1993 के अंदर first clickable ad. Static ad में ये डिफरेंस था कि उस पर क्लिक नहीं कर पाते थे बट 1993 में जो एड है वो क्लिकेबल एड थी। उस पर क्लिक करके उसके रिलेवेंट पेज पे हम जा सकते थे, उसके रिलेवेंट इंफॉर्मेशन को देख सकते थे। 1998 के अंदर after some long span first searchable advertising जो कीवर्ड के थ्रू सर्च हो सकता था, यानी फर्स्ट सर्च एडवर्टाइजिंग कीवर्ड, यानी कि पता चला कि कीवर्ड ऐसी चीज़ हो सकती है जिसके थ्रू हम पर्टिकुलर प्रोडक्ट और सर्विसेज को सर्च कर सकते हैं और वहाँ तक पहुँच सकते हैं। तो उसके बाद 2000 के अंदर एक गूगल ने अपनी प्रोडक्ट लॉन्च की जिसको एडवर्ड्स कहा जाता है, गूगल एडवर्ड्स। गूगल एडवर्ड्स के ज़रिए बहुत सारे अलग अलग मार्केटिंग कैंपेन्स बनाए जाने लगे और बहुत ही ईजी वे में लोगों तक पहुँचा जा सकता था और हमारी वेबसाइट और प्रोडक्ट और सर्विसेज को लोगों तक, लोगों की विजिबिलिटी में लाया जा सकता था। तो इस तरीके से ओवरऑल DEGETEAL MARKETING की हिस्ट्री में बदलाव आया और ओवरऑल DEGETEAL MARKETING में नए नए इवोल्यूशंस हुए। तो what is the meaning of digital? अगर मैं कहूँ कि आज हम सभी लोग एक डिजिटल वर्ल्ड से जुड़े हुए हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं सोशल मीडिया कहूँ, मैं गूगल कहूँ, मैं इंटरनेट कहूँ, या फिर वो सारे मीडियम्स, वो सारी एप्लीकेशन, वो सारी सोशल मीडिया के एप्लीकेशन जिसमें हम एवरीडे ट्वीट्स करते हैं, एवरीडे हमारे फ्रेंड को सर्च करते हैं, हमारी सोशल एक्टिविटीज़ को डिस्कस करते हैं, पॉलिटिकल या फिर कोई कॉमन ऐसे इश्यूज है जिसको डिस्कस करते हैं, एवरीडे हम कोई भी प्रोडक्ट परचेस करने के लिए, सर्विसेज लेने के लिए हम ऑनलाइन जाते हैं, वो सभी चीज़ों को मैं डिजिटल कहूँगा और हम सभी लोग इससे घिरे हुए हैं, हम सभी लोग इससे जुड़े हुए हैं। सो DEGETEAL MARKETING एक ऐसी टेक्निक है जिसके अंदर प्रोडक्ट और सर्विसेज को किसी पर्टिकुलर ऑनलाइन मीडियम के जरिए लोगों तक पहुंचाना। फॉर एग्जाम्पल पहले मार्केटिंग में क्या था, सिर्फ प्रोडक्ट और सर्विसेज को लोगों तक पहुंचाना, जिसके लिए हम टीवी एडवर्टाइजमेंट यूज करते थे। Now days DEGETEAL MARKETING क्या कंसेप्ट है कि जिसमें वही प्रोडक्ट और सर्विसेज को डिजिटल मीडियम के थ्रू लोगों तक पहुंचाना। जैसे कि अगर मैं बात करूं तो 2000 के बाद जो मैंने हिस्ट्री आपको बताई, DEGETEAL MARKETING में एक बहुत ही बड़ा इवोल्यूशन आया, जिसके बाद बहुत सारे ऐसे सोशल मीडिया के टूल्स थे, गूगल पे बहुत सारे एडवर्टाइजिंग टूल थे, आप अलग अलग तरीके से मार्केटिंग की चैनल्स आपको मिल रही थी जिसमें आप DEGETEAL MARKETING करना बहुत ईजी हो गया था। अब लोग समझ गए थे कि सिर्फ एडवर्टाइजमेंट डिस्प्ले करना इंपॉर्टेंट नहीं है, but content is very much important in advertisement. So बहुत सारे ऐसे टूल्स बनते गए जहाँ पर आप ऐड बना सकते हो, जहाँ पर आप एडवर्टाइजमेंट को ट्रैक कर सकते हो, जहाँ पर आप अलग-अलग मीडियम्स के थ्रू लोगों तक पहुँच सकते हो और जो ये कैंपेन्स आ रहे हैं उन सभी को, सभी के जो डेटा आ रहे हैं, सभी की जो परचेज हो रही है, जो भी ऑनलाइन एक्टिविटीज़ परफॉर्म हो रही है, उन सभी को आप ट्रैक भी कर सकते थे। बहुत सारे ऐसे टूल्स अवेलेबल थे जिससे DEGETEAL MARKETING को एक बूस्टअप मिला और आप आज की जनरेशन में देख सकते हो कि आज हम सभी लोग DEGETEAL MARKETING से जुड़े हुए, कहीं ना कहीं हम किसी ना किसी DEGETEAL MARKETING activity से हम टारगेट बने हुए। सो डिजिटल वर्सेस अगर ट्रेडिशनल की बात करो तो ट्रेडिशनल में ये सारे वो मीडियम से पुराने और डिजिटल के अंदर हम फेसबुक, ईमेल, ट्विटर, यूट्यूब और बहुत सारे ऐसे मीडियम्स के थ्रू कनेक्टेड है। ट्रेडिशनल और DEGETEAL MARKETING का एक प्रॉपर डिफरेंस बताता हूँ कि किस तरीके से ये डिफरेंस जाने के बाद आपको पता चलेगा कि क्यों आपको DEGETEAL MARKETING सीखना चाहिए या फिर क्यों आपको DEGETEAL MARKETING को अप्लाई करना पड़ेगा, नहीं तो आप अपने बिजनेस को किस तरीके से पीछे छोड़ रहे हो इन कंपेयर टू आपके कॉम्पिटिटर। तो सबसे पहले अगर मैं मैट्रिक्स को समझाऊँ तो मैंने एक, एक फेमस न्यूज़पेपर जो आपकी पर्टिकुलर सिटी में आप अपना न्यूज़पेपर एज्यूम कर लो, मैं वो न्यूज़पेपर की बात करूँ और एक साइड पे मैं डिजिटल मीडियम के एक गूगल पे जो एडवर्टाइजमेंट दी जाती है जिसको सर्च एड कहा जाता है, मैं उसकी बात करता हूँ। सो, सबसे पहले मैट्रिक्स में मैं reach, targeted audience, engage, price और रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट, ये एक छोटे से पैरामीटर्स है जिस वजह से मैं दोनों में कंपैरिजन कर रहा हूँ। एक पर्टिकुलर न्यूज़पेपर की 12 लाख कॉपी पर्टिकुलर सिटी में पब्लिश होती है। सो, अगर कोई भी एडवर्टाइजमेंट करना चाहता है तो मैं आपको बता दूं एक वेबसाइट है जिसका नाम मैं अभी बोल रहा हूँ, रिलीज माई एड। आप गूगल पे जाके इस, इस पर्टिकुलर वेबसाइट पे जाना, कोई भी आप न्यूज़पेपर सिलेक्ट करना और फ्रंट पेज पे एडवर्टाइजमेंट देने की आप कॉस्टिंग देखोगे तो अराउंड 35 लाख रुपीस स्टार्टिंग होता है। अलग अलग कंपनी, अलग अलग जो न्यूज़ एजेंसी वाइज ये प्राइस वेरी करता है, बट 12 लाख अगर मुझे रीचेबिलिटी तक पहुँचना है तो मुझे फ्रंट पेज में एडवर्टाइजमेंट देने की कॉस्ट 19 लाख से लेकर 35 लाख रुपीस तक होता है, जबकि मैं रीच कितने लोगों तक होगा, सिर्फ 12 लाख लोगों तक। बट अगर मैं डिजिटल मीडियम की बात करूँ और वो एक पर्टिकुलर सिटी वाइज लिमिटेड होगा, बट मैं डिजिटल मीडियम की बात करूँ तो गूगल मुझे मिलियंस एंड बिलियंस लोगों तक पहुंचाएगा। टारगेटेड ऑडियंस की बात करूँ तो वेरी लो। फॉर एग्जाम्पल अगर एक कोई भी पोस्ट कार यानी एक बहुत ही लग्जरियस कार की एडवर्टाइजमेंट फ्रंट पेज पे पब्लिश हो रही है तो आउट ऑफ जो भी आउट ऑफ this digit कितने लोग ऐसे होंगे जो पर्टिकुलर एडवर्टाइजमेंट को देखेंगे और उसको परचेस करने के लिए चले जाएँगे, तो यानी कितने ऐसे लोग होंगे जो पर्टिकुलर एडवर्टाइजमेंट में इंटरेस्टेड हो, तो बहुत ही लो, जबकि यहाँ पर बहुत ही हाई है। यूजर एंगेजमेंट बहुत ही जीरो है, क्योंकि अगर मैं न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट देख रहा हूँ तो मैं क्या उस पर क्लिक कर पाऊंगा, क्या मैं उसके रिलेवेंट पेज पे जा पाऊंगा, क्या मैं उसकी डिटेल को देख पाऊंगा?
नहीं, मुझे कॉन्टैक्ट नंबर मिलेगा जहाँ से मैं कॉन्टैक्ट कर सकता हूँ। तो ज़ीरो यूज़र एंगेजमेंट मिलता है। जबकि डिजिटल की बात करूँ तो वेरी हाई यूज़र एंगेजमेंट अगर किसी प्रोडक्ट और सर्विसेज के एडवर्टाइजमेंट दिख रहे हैं तो उस पर क्लिक करके उसके पर्टिकुलर रिलेवेंसी पेज पे उसके रिव्यूज़ उसके फीचर्स हर वो चीज़ आप देख सकते हो। अगर डिजिटल मीडिया की मैं बात करूँ तो। Price as I told you कि 35 लाख रुपीस 19 लाख से 35 लाख ये प्राइस जाता है वेरी एक्सपेंसिव जो ट्रेडिशनल है और डिजिटल की बात करूँ तो वेरी लो अगर आप थर्टी फाइव थाउज़ेंड रुपीज़ भी गूगल को दे रहे हो तो गूगल बहुत सारा ट्रैफ़िक और वो भी ग्लोबल प्लेटफॉर्म से आप तक पहुंचाएगा। Return of investment no guaranteed यानी कोई गारंटी नहीं है कि जो भी आप लग्जरियस कार के एडवर्टाइजमेंट पब्लिश करो तो पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ़ कस्टमर के बीच में से कितने ऐसे लोग होंगे जो परचेस करने के लिए आ जाएँगे। बहुत ही कम या फिर नो गारंटेड और गारंटी तो बिल्कुल नहीं है आ, आ, आएँगे तो ठीक बाकी गारंटी कोई नहीं मिलेगी कि इतने कस्टमर आएँगे ही आएँगे। बट डिजिटल मीडियम की बात करूँ तो गूगल आपको ऐसी फैसिलिटी दे रहा है कि जहाँ पर high return of investment why because वो पीपीसी कंसेप्ट पे काम करता है पे पर क्लिक अगर आपकी वेबसाइट के यूआरएल पे क्लिक करके पर्टिकुलर यूज़र आप तक पहुँच रहा है तो ही आपको गूगल को पे करना है, बाकी नहीं करना है। So return of investment is guaranteed वो यूज़र को आप तक पहुँचा देगा, फिर आपको उसको आगे ले जाना है पर्टिकुलर प्रोसेस वाइज बट वो आप तक लाने का काम करेगा, वो भी गारंटेड वे में और low at a very low cost so ये ट्रेडिशनल और DEGETEAL MARKETING का डिफरेंस है। तो ये बता रहा है कि क्यों आपको DEGETEAL MARKETING का चूज़ करना पड़ेगा, जो आपके बिज़नेस के लिए आपको हाई रिटर्न ऑफ़ इन्वेस्टमेंट देगा in compare to traditional business जो ट्रेडिशनल मार्केटिंग के वे से उसकी कंपेयर में। मैं अगर एग्जांपल की बात करूँ तो अगर आज नॉर्मल पर्सन की बात करें तो हर कोई जैसे कि मोबाइल परचेस करना हो, ऑर्डर करना हो फूड या फिर ग्रोसरी बाय करनी हो तो हर वो चीज़ के लिए वो ऑनलाइन पे डिपेंडेंट है। हम देखते हैं कि हम ऐसी छोटी सी छोटी एक्टिविटी भी ऑनलाइन के थ्रू करते हैं और इंटरनेट के थ्रू करते हैं। जैसे पिज़्ज़ा चाहे तो हम ऑर्डर कर दिया, हमें मोबाइल चाहे तो पहले अब हम ऑनलाइन जाते हैं, फिर दुकान में चेक करने के लिए जाएँगे। और थर्ड ग्रोसरी, आज ग्रोसरी जैसा सामान भी हमारे घर पे जो आता है वो हम ऑनलाइन के थ्रू परचेस कर सकते हैं। तो आप देख रहे हो कि हमारा कितना हैवी लेवल पे इंटरनेट पे डिपेंडेंसी जा रहा है। तो DEGETEAL MARKETING आपके कितने ऑब्जेक्टिव्स को सॉल्व करेगा। अगर आपका बिजनेस है तो आप उसकी ब्रांड अवेयरनेस कर सकते हो, आप अपने बिजनेस के टारगेटेड ऑडियंस को कैप्चर कर सकते हो, आप नए कस्टमर ला सकते हो, आप अपनी वेबसाइट या फिर अपने बिजनेस का रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो और आप लोकल एसईओ को इम्प्रूव कर सकते हो। ये सभी चीज़ें आपको किस तरीके से करनी है आने वाले वीडियोस के अंदर आपको सीखने के लिए मिलेगी। वेज ऑफ DEGETEAL MARKETING की मैं बात करूँ तो डिस्प्ले आप बैनर ऐड कर सकते हो, email marketing, video marketing, social media, search engine, और हमने welcome videos में देखे वो सारे टूल्स के बारे में हम आने वाले वीडियोस के अंदर स्टडी करेंगे और इन डेप्थ किस लेवल पे हर एक चीज़ परफॉर्म होती है, हर एक चीज़ के कैंपेन कैसे बनते हैं, उनको एनालाइज कैसे करना है, वो सब चीज़ें आपको सीखने को मिलेगी।
DEGETEAL MARKETING में एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको अच्छे से सही तरीके से DEGETEAL MARKETING करना हो तो आपको सही प्लेस पे रहना पड़ेगा, सही टाइम पे रहना पड़ेगा और आपको हर वक्त रेडी रेडी रहना पड़ेगा कि आप अपने कस्टमर को कैप्चर कर पाओ, क्योंकि कंपटीशन बहुत हाई है। जो बिजनेस को आप लेके जा रहे हो उसी के जैसे बहुत सारी प्रोडक्ट और सर्विसेज ऑनलाइन ऑलरेडी अवेलेबल है। तो जब भी आप कोई कैंपेन को लेके प्लान अप कर रहे हो तब प्लेस, टाइम और be ready for capture the customer. अगर मैं एडवांटेज की बात करूँ तो पॉपुलैरिटी ऑफ इंटरनेट, जिस तरीके से इंटरनेट बहुत ही पॉपुलर हो चुका है, ऑनलाइन शॉपिंग बढ़ रही है, बहुत सारे वेराइटीज़ ऑफ ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है, हम वो सभी चीज़ें बहुत ही लो कॉस्ट में अप्लाई कर सकते हैं, रिव्यूज़ एंड कमेंट देख सकते हैं। कन्वीनियंट वे है कि हम कभी भी ऑनलाइन जा सकते हैं और रात को दो बजे भी हमें कोई प्रोडक्ट और सर्विसेज को एक्सप्लोर करना है तो हम कर सकते हैं। तो ये सभी एडवांटेजेस है कि जो डिजिटल मीडियम से आज यूज़र कनेक्टेड है, तो ये बहुत ही हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हो जाएगा कि हम उनके बीच में जाए और हमारी प्रोडक्ट और सर्विसेज का मार्केटिंग करें। सो बेसिकली DEGETEAL MARKETING करने के मैंने मीडियम्स आपको समझाने के लिए यहाँ पर चार मीडियम्स लिस्ट आउट किए, जहाँ पर सबसे पहला मीडियम है on, paid, earn and shared. अगर मान लो कि आपको अपने बिजनेस को DEGETEAL MARKETING के थ्रू ले जाना है तो आपके पास चार तरीके हो गए कि आप ये चार में से कोई भी एक मीडियम या फिर चार में से ग्रुप ऑफ कोई भी दो मिला के आप प्लानिंग कर सकते हो, मीडियम यूज कर सकते हो और अपनी प्रोडक्ट और सर्विसेज को प्रमोट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ऑन मीडिया की बात करूँ तो ये कुछ ऐसी एक्टिविटी है जो आपकी वेबसाइट, आपके ब्लॉग और आप कुछ ऐसा कंटेंट जो आप खुद मैनेज कर सकते हो, जो आपके खुद के हाथ में होता है, आप उसको जितना ज़्यादा इंप्रूव करोगे उतना आप अच्छी मार्केटिंग कर पाओगे। पेड मीडिया की बात करूँ तो यहाँ पर वो मीडिया है जहाँ पर आप पेमेंट देके बहुत सारी मार्केटिंग एक्टिविटी परफॉर्म करते हो। फॉर एग्जाम्पल गूगल एडवर्ड्स और ऐसी बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती है। फेसबुक पे हम पेड ऐड कर सकते हैं, ट्विटर पे कर सकते हैं, तो ये सभी को मैं पेड मीडिया कहूँगा जहाँ पर पेमेंट दे के हम मार्केटिंग एक्टिविटी करते हैं। अर्न मीडिया वेरी इंपॉर्टेंट, जहाँ पर फॉर एग्जाम्पल वो सभी काउंट कि अलग अलग जगह पे हमने हमारी वेबसाइट को प्रमोट किया है, तो वहाँ से हमारी प्रोडक्ट और सर्विसेज को लाइक करके लोग जब हम हम तक पहुँचते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक प्रोडक्ट और सर्विसेज को फेसबुक पे प्रमोट किया था तो मुझे वहाँ से वन थाउजेंड लाइक्स मिले, कमेंट्स मिले। लाइक्स एंड कमेंट्स का मतलब होता है कि लोग हमें ऑब्जर्व कर रहे हैं, लोग हमें लाइक कर रहे हैं, तो वो सभी चीज़ों को अर्न मीडिया कहा जाता है। और शेयर मीडिया, अर्न मीडिया के अंदर एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, ये कुछ ऐसी चीज़ है जो पेड करके आप नहीं अर्न कर सकते, ये डेफिनेटली आपको अपनी सर्विस इंप्रूव करके करना पड़ेगा। और shared media for example viral messages, बहुत सारी ऐसी चीज़ें सोशल मीडिया पे वायरल होती है, बहुत सारी ब्रांडिंग कैंपेन्स चलते हैं जो एक प्रोडक्ट और सर्विसेज के और एक कंपनी के ब्रांडिंग करते हैं। कस्टमर अवेयरनेस के लिए बहुत सारे हम प्रोग्राम रन करते हैं जो भी फेसबुक, ट्विटर, लिंक्डइन, बहुत सारे अलग अलग सोशल मीडिया पे चलते हैं, बहुत सारे शेयर्ड चीज़ें हम करते हैं सोशल मीडिया पे, तो वो सभी एक्टिविटीज़ को शेयर्ड मीडिया कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल ये मैंने आपको डायग्राम दिया है जिसमें ऑन, ऑन, पेड, शेयर्ड और किस तरीके से हर एक मीडियम एक दूसरे के साथ मिलके काम करने के लिए कैपेबल है। तो आप इसमें से mixture of two mixture of three कोई भी paid media earn media own media या शेयर मीडिया यूज़ कर सकते हो। आप इनको इंडिविजुअल भी यूज़ कर सकते हो और अपने प्रोडक्ट और सर्विसेज को कस्टमर को प्रमोट कर सकते हो। तो आप इसमें से किसी भी मीडियम को यूज़ करो और अपनी प्रोडक्ट और सर्विसेज को कस्टमर तक ले जा सकते हो। तो इस तरीके से DEGETEAL MARKETING के अंदर वर्किंग होता है। आने वाले वीडियोस के अंदर हम इन सभी के बारे में डेप्थ में देखें। Thanks for watching this video. इस वीडियो में हमने देखा what is DEGETEAL MARKETING. Next video में हम देखेंगे how strategy works. Last video के अंदर हम DEGETEAL MARKETING इंट्रोडक्शन के बारे में देखा था। इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे what is DEGETEAL MARKETING. DEGETEAL MARKETING है क्या? बट DEGETEAL MARKETING को समझने से पहले सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा कि मार्केटिंग क्या है। मार्केटिंग एक ऐसी एक्टिविटी है जिसमें प्रोडक्ट और सर्विसेज को बहुत सारे अलग-अलग मीडियम्स के थ्रू प्रमोट किया जाता है एक ग्रुप ऑफ कस्टमर के बीच में। जैसे कि वो मीडियम हो सकते हैं television, radio, in magazine, newspaper और बहुत सारे अदर तरीके। जैसे कोई क्रॉस रोड पे बैनर लगाया हुआ है, रास्ते पे कोई एडवर्टाइजमेंट छपी हुई है, तो ऐसे बहुत सारे ऑफबीट तरीके हैं जिसके थ्रू भी मार्केटिंग होता है। आइए समझते हैं कि मार्केटिंग एक्चुअली में एक्टिविटी क्या है और इसमें क्या समझा जाता है और फिर हमें मार्केटिंग करना पड़ता है। तो ये किस तरीके से वर्क करता है, मार्केटिंग किस तरीके से वर्क करता है, तो हमें सबसे पहले कस्टमर की रिक्वायरमेंट को समझना पड़ता है। अगर हमें पता है कि कस्टमर की रिक्वायरमेंट क्या है तो उसके बाद हमें हमारी प्रोडक्ट और सर्विसेज को उस रिक्वायरमेंट के मुताबिक कन्वर्ट करना पड़ेगा और फिर हमें एक प्रॉपर मीडियम चूज़ करना पड़ेगा जिस मीडियम के थ्रू हम वो प्रोडक्ट और सर्विसेज को उसके रिलेटेड कस्टमर तक पहुंचा पाए। तो हम कह सकते हैं कि हमने अच्छा मार्केटिंग किया। अगर हम हमारे कस्टमर की रिक्वायरमेंट और नीड को फुलफिल करने में सक्सेस हो जाते हैं तो हम अच्छे मार्केटर हैं ऐसा कहा जाएगा। और एक कंपनी के लिए अगर मार्केटिंग पर्सपेक्टिव से सोचे तो क्या ज़रूरी है समझना। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैंने एक एग्जांपल दिया है जहाँ पर एक कंपनी के पास एक पर्टिकुलर कस्टमर कोई सर्विसेज यूज़ कर रहा है, तो बी कंपनी को सिर्फ ये जानना ज़रूरी नहीं कि पर्टिकुलर कस्टमर को क्या सर्विस नहीं मिल रही है, बट उसको ये भी जानना पड़ेगा कि उसको क्या सर्विस मिल रही है। फॉर एग्जाम्पल अगर एक कंपनी है, अगर मैं आज आपको बात करूँ कि जियो कंपनी, जियो कंपनी ने वही टॉकिंग के प्लान और वही कॉलिंग के प्लान्स और वगैरह अच्छे सर्विसेज में दिए होते तो वो ऑलरेडी वोडाफोन आइडिया, एयरटेल अच्छी तरीके से प्रोवाइड कर रहे थे, बट उसने क्या फोकस किया डेटा पे। उसने अपना पूरा मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज चेंज किया और उसने ये समझा कि क्या उनको, क्या एक्चुअली में कस्टमर को मिल रहा है और क्या कस्टमर को रिक्वायर्ड है, क्योंकि उस टाइम पे डेटा प्लान बहुत ही महँगे थे। तो ये रीज़न था कि वो कंपनी पर्टिकुलर सक्सेस हुई। तो एक कंपनी को सिर्फ ये जानना ज़रूरी नहीं है कि एक कस्टमर को क्या नहीं मिल रहा है, बट उसको ये भी जानना ज़रूरी है कि उसको क्या मिल रहा है, तभी वो अच्छी सर्विसेज और प्रोडक्ट लेके मार्केट में जाएगी तो कस्टमर उसको welcome करेंगे।
सो, ये वो कंपनीज है जिन कंपनीज ने ये कंसेप्ट पे काम किया और ये सारी कंपनीज आप मार्केट में कह सकते हैं सक्सेसफुल है और ये इन सभी कंपनी के पास एक ग्रुप ऑफ और एक नंबर ऑफ कस्टमर है जो इन, इस पर्टिकुलर ब्रांड को आज यूज़ कर रहे हैं। सो, अब आगे देखते हैं कि DEGETEAL MARKETING कंसेप्ट किस तरीके से मार्केट में आया। तो जैसे डिजिटल मार्केट ने मार्केटिंग ने आज मार्केटिंग करने के पूरे तरीके को ही चेंज कर दिया है। अगर आज आपके पास एक अच्छी प्रोडक्ट और सर्विसेज है तो वो इनफ नहीं है, बट उस प्रोडक्ट और सर्विसेज की पर्टिकुलर कस्टमर को कब रिक्वायरमेंट है वो इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आज इंटरनेट और उसका पावर चेंज हो चुका है। ज़्यादातर कस्टमर, अगर आज की मैं बात करूँ तो पहले ऐसा था कि हम चार चार अलग अलग शॉप्स को घूमते थे, फिर मोबाइल के बारे में स्टडी करते थे और फिर मोबाइल परचेस करते थे। बट now days user बहुत स्मार्ट हो चुका है। वो पहले इंटरनेट पे जाता है, अलग अलग वेबसाइट पे प्राइस कंपेयर करता है, कहाँ पर बेस्ट ईएमआई पे, कहाँ पर बेस्ट सर्विसेज के थ्रू प्रोडक्ट मिल रही, और फिर वो मन बनाएगा पर्टिकुलर प्रोडक्ट को परचेस करने का। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि इंटरनेट और उसकी पावर आज चेंज हो चुकी है। सो, मैं DEGETEAL MARKETING की एक छोटी सी हिस्ट्री आपको बताना चाहूँगा। वैसे तो ईयर टू ईयर बहुत सारे चेंजेस आए, बट 1990 के अंदर first static display ad launch हुई थी। 1993 के अंदर first clickable ad. Static ad में ये डिफरेंस था कि उस पर क्लिक नहीं कर पाते थे, बट 1993 में जो एड है वो क्लिकेबल एड थी, उस पर क्लिक करके उसके रिलेवेंट पेज पे हम जा सकते थे, उसके रिलेवेंट इंफॉर्मेशन को देख सकते थे। 1998 के अंदर after some long span first searchable advertising जो कीवर्ड के थ्रू सर्च हो सकता था, यानी फर्स्ट सर्च एडवर्टाइजिंग कीवर्ड, यानी कि पता चला कि कीवर्ड ऐसी चीज़ हो सकती है जिसके थ्रू हम पर्टिकुलर प्रोडक्ट और सर्विसेज को सर्च कर सकते हैं और वहाँ तक पहुँच सकते हैं। तो उसके बाद 2000 के अंदर एक गूगल ने अपनी प्रोडक्ट लॉन्च की जिसको एडवर्ड्स कहा जाता है, गूगल एडवर्ड्स। गूगल एडवर्ड्स के जरिए बहुत सारे अलग अलग मार्केटिंग कैंपेन्स बनाए जाने लगे और बहुत ही ईजी वे में लोगों तक पहुँचा जा सकता था और हमारी वेबसाइट और प्रोडक्ट और सर्विसेज को लोगों तक, लोगों की विजिबिलिटी में लाया जा सकता था। तो इस तरीके से ओवरऑल DEGETEAL MARKETING की हिस्ट्री में बदलाव आया और ओवरऑल DEGETEAL MARKETING में नए नए इवोल्यूशंस हुए। तो what is the meaning of digital? अगर मैं कहूँ कि आज हम सभी लोग एक डिजिटल वर्ल्ड से जुड़े हुए हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं सोशल मीडिया कहूँ, मैं गूगल कहूँ, मैं इंटरनेट कहूँ, या फिर वो सारे मीडियम्स, वो सारी एप्लीकेशन, वो सारी सोशल मीडिया के एप्लीकेशन जिसमें हम एवरीडे ट्वीट्स करते हैं, एवरीडे हमारे फ्रेंड को सर्च करते हैं, हमारी सोशल एक्टिविटीज़ को डिस्कस करते हैं, पॉलिटिकल या फिर कोई कॉमन ऐसे इश्यूज है जिसको डिस्कस करते हैं, एवरीडे हम कोई भी प्रोडक्ट परचेस करने के लिए, सर्विसेज लेने के लिए हम ऑनलाइन जाते हैं, वो सभी चीज़ों को मैं डिजिटल कहूँगा और हम सभी लोग इससे घिरे हुए हैं, हम सभी लोग इससे जुड़े हुए हैं। सो, DEGETEAL MARKETING एक ऐसी टेक्निक है जिसके अंदर प्रोडक्ट और सर्विसेज को किसी पर्टिकुलर ऑनलाइन मीडियम के जरिए लोगों तक पहुंचाना। फॉर एग्जांपल, पहले मार्केटिंग में क्या था, सिर्फ प्रोडक्ट और सर्विसेज को लोगों तक पहुंचाना, जिसके लिए हम टीवी एडवर्टाइजमेंट यूज करते थे। Now days DEGETEAL MARKETING क्या कंसेप्ट है कि जिसमें वही प्रोडक्ट और सर्विसेज को डिजिटल मीडियम के थ्रू लोगों तक पहुंचाना। जैसे कि अगर मैं बात करूं तो 2000 के बाद जो मैंने हिस्ट्री आपको बताई, DEGETEAL MARKETING में एक बहुत ही बड़ा इवोल्यूशन आया, जिसके बाद बहुत सारे ऐसे सोशल मीडिया के टूल्स थे, गूगल पे बहुत सारे एडवर्टाइजिंग टूल थे, आप अलग-अलग तरीके से मार्केटिंग की चैनल्स आपको मिल रही थी जिसमें आप DEGETEAL MARKETING करना बहुत ईजी हो गया था। अब लोग समझ गए थे कि सिर्फ एडवर्टाइजमेंट डिस्प्ले करना इंपॉर्टेंट नहीं है, but content is very much important in advertisement. So बहुत सारे ऐसे टूल्स बनते गए जहाँ पर आप ऐड बना सकते हो, जहाँ पर आप एडवर्टाइजमेंट को ट्रैक कर सकते हो, जहाँ पर आप अलग-अलग मीडियम्स के थ्रू लोगों तक पहुँच सकते हो, और जो ये कैंपेन सारे हैं उन सभी को, सभी के जो डेटा आ रहे हैं, सभी की जो परचेज हो रही है, जो भी ऑनलाइन एक्टिविटीज़ परफॉर्म हो रही है, उन सभी को आप ट्रैक भी कर सकते थे। बहुत सारे ऐसे टूल्स अवेलेबल थे जिससे DEGETEAL MARKETING को एक बूस्टअप मिला, और आप आज की जनरेशन में देख सकते हो कि आज हम सभी लोग DEGETEAL MARKETING से जुड़े हुए, कहीं ना कहीं हम किसी ना किसी DEGETEAL MARKETING activity से हम टारगेट बने हुए। सो डिजिटल वर्सेस अगर ट्रेडिशनल की बात करो तो ट्रेडिशनल में ये सारे वो मीडियम से पुराने, और डिजिटल के अंदर हम फेसबुक, ईमेल, ट्विटर, यूट्यूब और बहुत सारे ऐसे मीडियम्स के थ्रू कनेक्टेड है। ट्रेडिशनल और DEGETEAL MARKETING का एक प्रॉपर डिफरेंस बताता हूँ कि किस तरीके से ये डिफरेंस जाने के बाद आपको पता चलेगा कि क्यों आपको DEGETEAL MARKETING सीखना चाहिए या फिर क्यों आपको DEGETEAL MARKETING को अप्लाई करना पड़ेगा, नहीं तो आप अपने बिजनेस को किस तरीके से पीछे छोड़ रहे हो इन कंपेयर टू आपके कॉम्पिटिटर। तो सबसे पहले अगर मैं मैट्रिक्स को समझाऊँ तो मैंने एक, एक फेमस न्यूज़पेपर जो आपकी पर्टिकुलर सिटी में, आप अपना न्यूज़पेपर एज्यूम कर लो, मैं वो न्यूज़पेपर की बात करूँ, और एक साइड पे मैं डिजिटल मीडियम के एक गूगल पे जो एडवर्टाइजमेंट दी जाती है जिसको सर्च एड कहा जाता है, मैं उसकी बात करता हूँ। सो, सबसे पहले मैट्रिक्स में मैं reach, targeted audience, engage, price और रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट, ये एक छोटे से पैरामीटर्स है जिस वजह से मैं दोनों में कंपैरिजन कर रहा हूँ। एक पर्टिकुलर न्यूज़पेपर की 12 लाख कॉपी पर्टिकुलर सिटी में पब्लिश होती है। सो, अगर कोई भी एडवर्टाइजमेंट करना चाहता है तो मैं आपको बता दूं, एक वेबसाइट है जिसका नाम मैं अभी बोल रहा हूँ, रिलीज माई एड। आप गूगल पे जाके इस, इस पर्टिकुलर वेबसाइट पे जाना, कोई भी आप न्यूज़पेपर सिलेक्ट करना और फ्रंट पेज पे एडवर्टाइजमेंट देने की आप कॉस्टिंग देखोगे तो अराउंड 35 लाख रुपीस स्टार्टिंग होता है। अलग अलग कंपनी, अलग अलग जो न्यूज़ एजेंसी वाइज ये प्राइस वेरी करता है, बट 12 लाख अगर मुझे रीचेबिलिटी तक पहुँचना है तो मुझे फ्रंट पेज में एडवर्टाइजमेंट देने की कॉस्ट 19 लाख से लेकर 35 लाख रुपीस तक होता है, जबकि मैं रीच कितने लोगों तक होगा, सिर्फ 12 लाख लोगों तक। बट अगर मैं डिजिटल मीडियम की बात करूँ और वो एक पर्टिकुलर सिटी वाइज लिमिटेड होगा, बट मैं डिजिटल मीडियम की बात करूँ तो गूगल मुझे मिलियंस एंड बिलियंस लोगों तक पहुंचाएगा।
टारगेटेड ऑडियंस की बात करूँ तो वेरी लो। फॉर एग्जाम्पल अगर एक कोई भी पोस्ट कार यानी एक बहुत ही लग्जरियस कार की एडवर्टाइजमेंट फ्रंट पेज पे पब्लिश हो रही है तो आउट ऑफ जो भी आउट ऑफ this digit कितने लोग ऐसे होंगे जो पर्टिकुलर एडवर्टाइजमेंट को देखेंगे और उसको परचेस करने के लिए चले जाएंगे। तो यानी कितने ऐसे लोग होंगे जो पर्टिकुलर एडवर्टाइजमेंट में इंटरेस्टेड हो, तो बहुत ही लो, जबकि यहाँ पर बहुत ही हाई है। यूजर एंगेजमेंट बहुत ही जीरो है, क्योंकि अगर मैं न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट देख रहा हूँ तो मैं क्या उस पर क्लिक कर पाऊंगा, क्या मैं उसके रिलेवेंट पेज पे जा पाऊंगा, क्या मैं उसकी डिटेल को देख पाऊंगा? नहीं, मुझे कॉन्टैक्ट नंबर मिलेगा जहां से मैं कॉन्टैक्ट कर सकता हूँ। तो जीरो यूजर एंगेजमेंट मिलता है। जबकि डिजिटल की बात करूँ तो वेरी हाई यूजर एंगेजमेंट, अगर किसी प्रोडक्ट और सर्विसेज के एडवर्टाइजमेंट दिख रहे हैं तो उस पर क्लिक करके उसके पर्टिकुलर रिलेवेंसी पेज पे उसके रिव्यूज, उसके फीचर्स, हर वो चीज़ आप देख सकते हो अगर डिजिटल मीडिया की मैं बात करूँ तो। Price as I told you कि थर्टी फाइव लैक्स रुपीज, उन्नीस लाख से पैंतीस लाख ये प्राइस जाता है, वेरी एक्सपेंसिव जो ट्रेडिशनल है। और डिजिटल की बात करूँ तो वेरी लो। अगर आप थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ भी गूगल को दे रहे हो तो गूगल बहुत सारा ट्रैफिक और वो भी ग्लोबल प्लेटफॉर्म से आप तक पहुंचाएगा। Return of investment no guaranteed, यानी कोई गारंटी नहीं है कि जो भी आप लग्जरियस कार के एडवर्टाइजमेंट पब्लिश करो तो पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ कस्टमर के बीच में से कितने ऐसे लोग होंगे जो परचेस करने के लिए आ जाएंगे, बहुत ही कम या फिर नो गारंटेड। और गारंटी तो बिल्कुल नहीं है, आ, आ, आएंगे तो ठीक, बाकी गारंटी कोई नहीं मिलेगी कि इतने कस्टमर आएंगे ही आएंगे। बट डिजिटल मीडियम की बात करूँ तो गूगल आपको ऐसी फैसिलिटी दे रहा है कि जहाँ पर high return of investment, why? Because वो पीपीसी कंसेप्ट पे काम करता है, पे पर क्लिक। अगर आपकी वेबसाइट के यूआरएल पे क्लिक करके पर्टिकुलर यूजर आप तक पहुंच रहा है तो ही आपको गूगल को पे करना है, बाकी नहीं करना है। So return of investment is guaranteed, वो यूजर को आप तक पहुंचा देगा, फिर आपको उसको आगे ले जाना है पर्टिकुलर प्रोसेस वाइज, बट वो आप तक लाने का काम करेगा, वो भी गारंटेड वे में और low at a very low cost. So ये ट्रेडिशनल और DEGETEAL MARKETING का डिफरेंस है। तो ये बता रहा है कि क्यों आपको DEGETEAL MARKETING का चूज करना पड़ेगा, जो आपके बिजनेस के लिए आपको हाई रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट देगा in compare to traditional business, जो ट्रेडिशनल मार्केटिंग के वे से उसकी कंपेयर में। मैं अगर एग्जांपल की बात करूं तो अगर आज नॉर्मल पर्सन की बात करें तो हर कोई जैसे कि मोबाइल परचेस करना हो, ऑर्डर करना हो फूड या फिर ग्रोसरी बाय करनी हो, तो हर वो चीज़ के लिए वो ऑनलाइन पे डिपेंडेंट है। हम देखते हैं कि हम ऐसी छोटी सी छोटी एक्टिविटी भी ऑनलाइन के थ्रू करते हैं और इंटरनेट के थ्रू करते हैं। जैसे पिज़्ज़ा चाहे तो हम ऑर्डर कर दिया, हमें मोबाइल चाहिए तो पहले अब हम ऑनलाइन जाते हैं, फिर दुकान में चेक करने के लिए जाएंगे। और थर्ड ग्रोसरी, आज ग्रोसरी जैसा सामान भी हमारे घर पे जो आता है वो हम ऑनलाइन के थ्रू परचेस कर सकते हैं। तो आप देख रहे हो कि हमारा कितना हैवी लेवल पे इंटरनेट पे डिपेंडेंसी जा रहा है। तो DEGETEAL MARKETING आपके कितने ऑब्जेक्टिव्स को सॉल्व करेगा। अगर आपका बिजनेस है तो आप उसकी ब्रांड अवेयरनेस कर सकते हो, आप अपने बिजनेस के टारगेटेड ऑडियंस को कैप्चर कर सकते हो, आप नए कस्टमर ला सकते हो, आप अपनी वेबसाइट या फिर अपने बिजनेस का रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो और आप लोकल एसईओ को इम्प्रूव कर सकते हो। ये सभी चीज़ें आपको किस तरीके से करनी है आने वाले वीडियोस के अंदर आपको सीखने के लिए मिलेगी।
वेज ऑफ DEGETEAL MARKETING की मैं बात करूँ तो डिस्प्ले आप बैनर ऐड कर सकते हो, email marketing, video marketing, social media, search engine और हमने welcome videos में देखे वो सारे टूल्स के बारे में हम आने वाले वीडियोस के अंदर स्टडी करेंगे और इन डेप्थ किस लेवल पे हर एक चीज़ परफॉर्म होती है, हर एक चीज़ के कैंपेन कैसे बनते हैं, उनको एनालाइज कैसे करना है, वो सब चीज़ें आपको सीखने को मिलेगी। DEGETEAL MARKETING में एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको अच्छे से सही तरीके से DEGETEAL MARKETING करना हो तो आपको सही प्लेस पे रहना पड़ेगा, सही टाइम पे रहना पड़ेगा और आपको हर वक्त रेडी, रेडी रहना पड़ेगा कि आप अपने कस्टमर को कैप्चर कर पाओ, क्योंकि कंपटीशन बहुत हाई है। जो बिजनेस को आप लेके जा रहे हो उसी के जैसे बहुत सारी प्रोडक्ट और सर्विसेज ऑनलाइन ऑलरेडी अवेलेबल है। तो जब भी आप कोई कैंपेन को लेके प्लान अप कर रहे हो तब प्लेस, टाइम और be ready for capture the customer. अगर मैं एडवांटेज की बात करूँ तो पॉपुलैरिटी ऑफ इंटरनेट, जिस तरीके से इंटरनेट बहुत ही पॉपुलर हो चुका है, ऑनलाइन शॉपिंग बढ़ रही है, बहुत सारे वेराइटीज़ ऑफ ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है, हम वो सभी चीज़ें बहुत ही लो कॉस्ट में अप्लाई कर सकते हैं, रिव्यूज़ एंड कमेंट देख सकते हैं। कन्वीनियंट वे है कि हम कभी भी ऑनलाइन जा सकते हैं और रात को दो बजे भी हमें कोई प्रोडक्ट और सर्विसेज को एक्सप्लोर करना है तो हम कर सकते हैं। तो ये सभी एडवांटेजेस है कि जो डिजिटल मीडियम से आज यूज़र कनेक्टेड है, तो ये बहुत ही हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हो जाएगा कि हम उनके बीच में जाए और हमारी प्रोडक्ट और सर्विसेज का मार्केटिंग करें। सो बेसिकली DEGETEAL MARKETING करने के मैंने मीडियम्स आपको समझाने के लिए यहाँ पर चार मीडियम्स लिस्ट आउट किए, जहाँ पर सबसे पहला मीडियम है on, paid, earn and share. अगर मान लो कि आपको अपने बिजनेस को DEGETEAL MARKETING के थ्रू ले जाना है तो आपके पास चार तरीके हो गए कि आप ये चार में से कोई भी एक मीडियम या फिर चार में से ग्रुप ऑफ कोई भी दो मिला के आप प्लानिंग कर सकते हो, मीडियम यूज कर सकते हो और अपनी प्रोडक्ट और सर्विसेज को प्रमोट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ऑन मीडिया की बात करूँ तो ये कुछ ऐसी एक्टिविटी है जो आपकी वेबसाइट, आपके ब्लॉग और आप कुछ ऐसा कंटेंट जो आप खुद मैनेज कर सकते हो, जो आपके खुद के हाथ में होता है, आप उसको जितना ज़्यादा इंप्रूव करोगे उतना आप अच्छी मार्केटिंग कर पाओगे। पेड मीडिया की बात करूँ तो यहाँ पर वो मीडिया है जहाँ पर आप पेमेंट देके बहुत सारी मार्केटिंग एक्टिविटी परफॉर्म करते हो। फॉर एग्जाम्पल गूगल एडवर्ड्स और ऐसी बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती है। फेसबुक पे हम पेड ऐड कर सकते हैं, ट्विटर पे कर सकते हैं, तो ये सभी को मैं पेड मीडिया कहूँगा जहाँ पर पेमेंट दे के हम मार्केटिंग एक्टिविटी करते हैं। अर्न मीडिया वेरी इंपॉर्टेंट, जहाँ पर फॉर एग्जाम्पल वो सभी काउंट कि अलग-अलग जगह पे हमने हमारी वेबसाइट को प्रमोट किया है, तो वहाँ से हमारी प्रोडक्ट और सर्विसेज को लाइक करके लोग जब हम, हम तक पहुँचते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक प्रोडक्ट और सर्विसेज को फेसबुक पे प्रमोट किया था तो मुझे वहाँ से वन थाउजेंड लाइक्स मिले, कमेंट्स मिले। लाइक्स एंड कमेंट्स का मतलब होता है कि लोग हमें ऑब्जर्व कर रहे हैं, लोग हमें लाइक कर रहे हैं, तो वो सभी चीज़ों को अर्न मीडिया कहा जाता है। और शेयर मीडिया, अर्न मीडिया के अंदर एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, ये कुछ ऐसी चीज़ें जो पेड करके आप नहीं अर्न कर सकते, ये डेफिनेटली आपको अपनी सर्विस इंप्रूव करके करना पड़ेगा।
और shared media for example viral messages बहुत सारी ऐसी चीज़ें सोशल मीडिया पे वायरल होती है। बहुत सारी ब्रांडिंग कैंपेन्स चलते हैं जो एक प्रोडक्ट और सर्विसेज़ के और एक कंपनी के ब्रांडिंग करते हैं। कस्टमर अवेयरनेस के लिए बहुत सारे हम प्रोग्राम रन करते हैं। जो भी फेसबुक ट्विटर लिंक्डइन बहुत सारे अलग अलग सोशल मीडिया पे चलते हैं। बहुत सारे शेयर्ड चीज़ें हम करते हैं सोशल मीडिया पे। तो वो सभी एक्टिविटीज़ को शेयर्ड मीडिया कहा जाता है। फॉर एग्जांपल ये मैंने आपको डायग्राम दिया है जिसमें ऑन ऑन पेड शेयर्ड और किस तरीके से हर एक मीडियम एक दूसरे के साथ मिलके काम करने के लिए कैपेबल है। तो आप इसमें से mixture of two mixture of three कोई भी paid paid media earn media own media या शेयर्ड मीडिया यूज़ कर सकते हो। आप इनको इंडिविजुअल भी यूज़ कर सकते हो और अपने प्रोडक्ट और सर्विसेज़ को कस्टमर को प्रमोट कर सकते हो। तो आप इसमें से किसी भी मीडियम को यूज़ करो और अपनी प्रोडक्ट और सर्विसेज़ को कस्टमर तक ले जा सकते हो। तो इस तरीके से DEGETEAL MARKETING के अंदर वर्किंग होता है। आने वाले वीडियोस के अंदर हम इन सभी के बारे में डेप्थ में देखें। Thanks for watching this video. इस वीडियो में हमने देखा what is DEGETEAL MARKETING. Next video में हम देखेंगे how strategy works. Last video में हमने देखा था what is DEGETEAL MARKETING. इस वीडियो में हम देखेंगे how strategy works. जैसे एक ट्रेडिशनल बिजनेस के लिए स्ट्रेटेजीज बनाना कितना ज़रूरी होता है जिसपे उसकी पूरी सक्सेस डिपेंड करती है, उसी तरीके से एक ऑनलाइन मार्केटिंग का कैंपेन या फिर जब आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन ले जाना चाहते हो तो आपको अपने बिजनेस के लिए एक अच्छी स्ट्रेटेजी बिल्डअप करनी पड़ेगी और उसके थ्रू आप अपने बिजनेस की सक्सेस को मेजर कर पाओगे। तो क्योंकि हर एक बिजनेस के लिए ज़रूरी चीज़ होती है कि वो मार्केट में सर्वाइव करे, बट बहुत सारी ऑनलाइन मार्केटिंग ऐसे चैनल्स होती है जो फ्री सर्विस प्रोवाइड करती है और बहुत ही ईजी वे में हम यूज़ कर पाते हैं। जैसे कि नॉन टेक्निकल बंदे भी उसको ईजीली एक्सेस कर पाते हैं। जब कोई चीज़ हमें फ्री मिलती है और उसका ईजी एक्सेस होता है और हम हमारे बिजनेस को उसके ज़रिए प्रमोट कर सकते हैं, हमें पता होता है, तो हम उस हम तुरंत चाहते हैं, हर कोई बिजनेस ऐसे चाहता है कि जल्दबाजी में कि वो अपनी प्रोडक्ट और सर्विसेज को लेके मार्केट में चला जाए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में जल्दी से जल्दी जाए तो उसके बिजनेस को सक्सेस मिल पाएगी। बट वो जल्दी मार्केट में जाने के चक्कर में वो टूल्स को उस तरीके से यूज़ करते हैं और उसके पीछे जो स्ट्रेटेजीज होती है वो अप्लाई नहीं करते और स्ट्रेटेजी बिल्डिंग में उतना टाइम वो अलोकेट नहीं कर पाते, जिससे एक ना एक लेवल पे उनको फेलियर का सामना करना पड़ता है और अपने बिजनेस को वो सक्सेस नहीं दे पाते जो स्ट्रेटेजी बिल्डिंग के बाद पॉसिबल होती है। तो मैं इंसिस्ट करूंगा कि फर्स्ट आप अपने बिजनेस के लिए प्रॉपर टाइम अलोकेट करो, स्ट्रेटेजी बिल्डअप करो और फिर आप ऑनलाइन जाओ, तो आप बेटर सक्सेस ले पाओगे। क्योंकि ये सारी चैनल के अंदर सिर्फ आप एक अटेंडेंस लगा दोगे, आप सिर्फ प्रेजेंस अपनी दिखा दोगे तो वो इंपॉर्टेंस नहीं है। आपको स्ट्रेटेजी बिल्डअप करके टारगेट करना पड़ेगा तो आप टारगेटेड रिजल्ट अचीव कर पाओगे। सो, हर एक बिजनेस की एक नीड होती है। अगर आप प्रॉपर स्ट्रेटेजी बिल्डअप करते हो तो आप अपने बिजनेस के लिए एक strong return of investment gain कर पाते हो, क्योंकि हर एक बिजनेस जब हम प्रोडक्ट और सर्विसेज को कुछ मार्केटिंग कैंपेन के जरिए लोगों के बीच में ले जाते हैं तो हमारा गोल सिर्फ उन प्रोडक्ट से अवेयर करवाना नहीं होता है, वो उन सर्विसेज को फॉलो करके हमारी वेबसाइट पे आए और कुछ ना कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करे, कोई प्रोडक्ट बाय करे, जिससे हमारी कंपनी के लिए रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट होगा और हमारी कंपनी बेनिफिट में जाएगी। तो उस तरीके से रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट किसी भी बिजनेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सो, मान लो कि जब हम एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी बिल्डअप नहीं करेंगे तो क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, हो सकता है कि आपके पास अच्छी प्रोडक्ट हो और अच्छी सर्विसेज हो और आप मार्केट में कस्टमर के लिए अच्छी प्रोडक्ट और सर्विस डिस्प्ले करो तो कस्टमर से अट्रैक्ट भी हो सकता है ऐसा हो, बट अगर आप सही तरीके से स्ट्रेटेजी बिल्डअप नहीं करोगे तो आप कभी भी मार्केट में सक्सेस हासिल नहीं कर पाओगे, क्योंकि अच्छी प्रोडक्ट और सर्विसेज होना इनफ नहीं है। क्यों, मैं उसका एग्जाम्पल वाइज समझाना चाहता हूँ। यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल लिया है Reliance communication and Reliance Jio. दोनों टेलीकम्युनिकेशन कंपनीज है, दोनों टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइड करती है। रिलायंस कम्युनिकेशन पुरानी कंपनी है और बहुत सालों से मार्केट में है, बट उसने मान लो कि आज तक कस्टमर की नीड को समझने की कोशिश नहीं की या फिर वो सही तरीके से अपनी स्ट्रेटेजी नहीं बना पाई, इसलिए वो आज पीछे, जबकि रिलायंस जियो ने एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी फोकस किया। जब लोग जो कॉलिंग के प्लान्स पे फोकस करते थे, जब रिलायंस जियो ने डेटा पे फोकस किया और ज़्यादातर इंटरनेट के डेटा को लोगों को फ्री सर्विस में प्रोवाइड किया, वो भी हाई स्पीड डेटा, तो लोग उससे अट्रैक्ट हुए और वो एक बिजनेस स्ट्रेटेजी उनके लिए काम कर गई और आज आप देख रहे हो कि उसकी सक्सेस कितनी है। वैसे अगर एक एग्जांपल दूँ तो कोई पॉलिटिकल पार्टी की हम बात करते हैं, पॉलिटिकल पार्टी दोनों की पॉलिटिकल पार्टी में ज़्यादा जो सीट्स पे सक्सेस लेने का जो रेशियो होता है वो किसको मिलता है, जो अच्छी स्ट्रेटेजी बिल्डअप करता है, जो लोगों को दिखा पाता है कि जो भी हमने अच्छे काम किए वो क्या है। तो अगर अच्छी तरीके से वो डिस्प्ले नहीं कर पाएगा, अच्छी स्ट्रेटेजी बना के लोगों के बीच में नहीं जा पाएगा, तो वहाँ पर भी वो फेल हो जाएगा और उसको सक्सेस नहीं मिलेगी। तो ये लेक ऑफ स्ट्रेटेजीज के सम एग्जाम्पल्स है जिसकी वजह से आप फेल हो सकते हो। आपको सही तरीके से प्लान अप करना पड़ेगा और मार्केट में जाना पड़ेगा, तभी आप अपनी प्रोडक्ट और सर्विसेज को मार्केट में अच्छे तरीके से प्रमोट कर पाओगे। So DEGETEAL MARKETING strategy actually में थ्री स्टेप्स में डिवाइडेड है। फर्स्ट है बिजनेस स्ट्रेटेजीज, जिसमें हमारा गोल होता है कि हम बिजनेस को हाई लेवल पे अंडरस्टैंड करें। कस्टमर स्ट्रेटेजीज, जिसमें हमें हमारे कस्टमर को समझना होता है कि हमारे कस्टमर की रिक्वायरमेंट क्या है। और उसके बाद मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज, कि अब हमारा बिजनेस पर्टिकुलर क्या है, हमारे कस्टमर की रिक्वायरमेंट क्या है और हम ये बिजनेस को लेके हमारे पर्टिकुलर कस्टमर के बीच में कौन सी अप्रोच के थ्रू जाएंगे, कौन सी मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज के थ्रू जाएंगे, वो आपको मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज के अंदर सीखने को मिलेगा। इसके बारे में हम डेप्थ में आने वाले कुछ वीडियोस के अंदर स्टडी करेंगे। सो DEGETEAL MARKETING strategies में आपको अपने बिजनेस को बहुत ही हाई लेवल पे समझना होता है। आपको अपने कस्टमर के सेगमेंट को समझना होता है कि कौन सी एज ग्रुप के, कौन सी डेमोग्राफिक्स के लोग मेरे प्रोडक्ट और सर्विसेज को।
लाइक कर सकते हैं। आप अपना वे डिसाइड करो कि आप कौन से वे के ज़रिए फिर प्रोसीड करना चाहते हो, क्योंकि DEGETEAL MARKETING जो चैनल्स है आपको उस मुताबिक चूज़ करनी चाहिए जिस मुताबिक आपके कस्टमर हो। अगर मेरे कस्टमर ज़्यादातर फेसबुक यूज़ करे और मैं गूगल के थ्रू जाऊँगा, वो ज़्यादातर ट्विटर यूज़ करे और मैं फेसबुक के थ्रू जाऊँगा, तो चैनल्स आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी है कि आपका कस्टमर कौन सी टेक्नोलॉजी के साथ कनेक्टेड है। उसके बाद अगर आप एक अच्छी स्ट्रैटेजी बिल्डअप करने में सक्सेस हासिल करते हो तो आप अपने बिजनेस में फोकस रहोगे कि आपका बिजनेस का गोल क्या है, आपको पर्टिकुलर प्रोडक्ट और सर्विसेज लेके मार्केट में कौन से क्लाइंट के बीच में जाना है। प्लस आप नई नई मार्केटिंग के चैनल एक्सप्लोर करोगे जहां पर आपके सक्सेस होने के चांसेस बढ़ जाएंगे अगर एक अच्छी स्ट्रैटेजी आपके पास अवेलेबल है तो। प्लस हमें एक और चीज़ का ध्यान रखना है कि different business have a different marketing strategies, क्योंकि मैं एक ही मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज हर एक बिजनेस के लिए अप्लाई नहीं कर सकता। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे टी शर्ट सेल करनी है तो मेरी मार्केटिंग पर्सपेक्टिव, मेरा मार्केटिंग पर्पस अलग होगा और मैं अलग तरीके से लोगों को पिच करूंगा। और मुझे रेस्टोरेंट में लोगों को खाने के लिए इनवाइट करना है तो मेरा मार्केटिंग पर्पस अलग होगा और मेरा पर्सपेक्टिव अलग होगा। सो, दोनों को मुझे अलग-अलग तरीके से ट्रीट करना पड़ेगा। तो उसी तरीके से जब आप अलग-अलग बिजनेस को प्लान अप करो तो हर एक के लिए स्ट्रेटेजी जो बिल्ड करो वो अलग-अलग करो जिससे आप उसमें सक्सेस हो पाओ। सो एट the end अगर आप एक अच्छी स्ट्रेटेजी बिल्ड कर रहे हो तो वो आपको हेल्प करेगी, आपके बिजनेस गोल को फोकस रखेगी कि आपका बिजनेस का गोल क्या है। आप अपने कस्टमर की रिक्वायरमेंट को समझ पाओगे, आप अपनी मार्केटिंग अप्रोच को समझ पाओगे एंड आप एक shared value for business identify कर पाओगे। क्या होता है शेयर्ड वैल्यू? जहां पर आपका बिजनेस की रिक्वायरमेंट और आपके कस्टमर की रिक्वायरमेंट अगर दोनों अलग-अलग जा रही है तो मीन्स कि कभी भी आप अपनी प्रोडक्ट और सर्विसेज को सेल नहीं कर पाओगे। बट एक ऐसा कॉमन प्लेस जहां पर आपके बिजनेस की रिक्वायरमेंट और आपके कस्टमर की रिक्वायरमेंट दोनों कॉमन जा रही है, तो वो एक प्लेस बनता है जिसको शेयर्ड वैल्यू मैं कहूंगा, और उसके जरिए वो प्लेस होगा जहां पर आप अपने कस्टमर को कुछ टारगेट कर सकते हो। नहीं तो दोनों अलग-अलग जा रहे हैं, दोनों की रिक्वायरमेंट अलग जा रही है और प्रोडक्ट अलग जा रही है, आपको दोनों को मैचअप करना पड़ेगा और शेयर वैल्यू आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि कौन सा ऐसा कस्टमर है जहां पर मैं मेरे बिजनेस को, अ, प्रमोट कर सकता हूँ और जो उसके इंटरेस्ट एरिया में आ सकता है, तभी आप अपने बिजनेस को अच्छी तरीके से मार्केट में ले जा पाओगे। सो, ये स्ट्रेटेजी आपको शेयर वैल्यू आइडेंटिफाई करने में हेल्प आउट करेगी। एंड आप जब एक अच्छी स्ट्रेटेजीज बनाओगे तो आप मैक्सिमम रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट हासिल कर पाओगे एट वेरी लो रिस्क, कि आपको बहुत ही लो रिस्क पे ज़्यादातर रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट मिलेगा अगर आप अच्छी स्ट्रेटेजीज के जरिए जाओगे, क्योंकि आपको बहुत सारी रॉन्ग वेज अप्लाई नहीं करने पड़ेंगे, बहुत सारे रॉन्ग चैनल्स के थ्रू नहीं जाना पड़ेगा। आप अपने टारगेट पे फोकस रहोगे और नीच रहोगे, उसके लिए कौन सा टूल्स बेटर है वो टूल्स को प्रीफर करके जाओगे तो आपके सक्सेस होने के चांसेस ज़्यादा है। तो start building the strategy and ज़्यादा से ज़्यादा आप सक्सेस हासिल करो अपने बिजनेस में। इस वीडियो में हमने देखा how strategy works. Next video में हम देखेंगे बिल्डिंग अ बिजनेस स्ट्रेटेजीज।
लास्ट वीडियो में हमने देखा था how strategy works. इस वीडियो में हम देखेंगे बिल्डिंग अ बिजनेस स्ट्रेटेजीज। हमने प्रीवियस वीडियो के अंदर तीन स्ट्रेटेजीज के बारे में ओवरव्यू देखा था, जिसका नाम था बिजनेस, कस्टमर और मार्केटिंग। आइए हम डेप्थ में देखते हैं कि तीनों स्ट्रेटेजीज किस तरीके से बनाई जाती है और वर्क करती है, क्या क्या चीज़ें हमें ध्यान में देनी होती है। तो सबसे पहले हम बिजनेस स्ट्रेटेजीज का वीडियो देख रहे हैं। तो बिजनेस स्ट्रेटेजीज होता क्या है? हर एक बिजनेस के पास एक खुद का गोल और मिशन होता है कि वो एक, एक बेसिक ऑब्जेक्टिव्स कि जिसको लेके बिजनेस रन होता है। मैं मेरे बिजनेस में जो भी प्रोडक्ट और सर्विसेज है उसको इस लेवल पे पहुंचाना चाहता हूँ। उसके बाद आपको अपने बिजनेस के रिगार्डिंग की ऑब्जेक्टिव्स आइडेंटिफाई करने होते हैं एंड आप ऐसी क्या यूनिक सर्विस ऑफर कर रहे हो जो आपके कस्टमर आपके कॉम्पिटिटर के अगेंस्ट में आपको प्रेफर करेंगे। यानी क्या ऐसी चीज़ है आपके कस्टमर आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, आपके प्रोडक्ट के बारे में क्या सोच रहे हैं, वो आपको डिफाइन करना होता है कि क्या आपको यूनिक बना रहा है इन कंपेयर टू अदर्स। तो आपको अपना मिशन पता होना चाहिए, आपके ऑब्जेक्टिव्स पता होना चाहिए। जैसे कि अगर मैं बात करूँ तो एक बिजनेस की बात करूँ तो अगर ई कॉमर्स की वेबसाइट है तो उसको पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स पे से पता होता है कि मुझे ये प्रोडक्ट्स लेके कस्टमर के बीच में जाना है, तो उसका ऑब्जेक्टिव हुआ। फिर उसमें पर्टिकुलर दो शूज़ की अगर कंपैरिजन करूँ तो कॉम्पिटिटर की कंपेयर में आप शूज़ कितने में बेच रहे हो, तो वो आपको यूनिक दिखाएगा। ऐसे आप कौन सी यूनिक सर्विस ऑफर कर रहे हो in compare to your competitor, जिससे कस्टमर कॉम्पिटिटर को छोड़ के आपको चूज करेगा, तो वो आपको यूनिक सर्विसेज के बारे में पहले से अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। नाउ कुछ क्वेश्चन आप अपने आप से पूछो कि क्या आपका बिजनेस ऐसा है जो आप ऑनलाइन उसको ले जा सकते हो, आपका कस्टमर ऐसा है जो ऑनलाइन बिजनेस को समझ सकता है, आपके पास ऐसी नेसेसरी प्रोडक्ट और सर्विसेज है जो आप ऑनलाइन बेच पाओगे, एंड एट द एंड क्या आपके पास ऐसा नेसेसरी टाइम है या फिर आप इतना टाइम निकाल पाओगे कि उसको आप रेगुलर अपडेट कर पाओगे, क्योंकि ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास ये आप समझ सकते हो और ये चीज़ें आपके पास अवेलेबल है तभी आप आगे अपने बिजनेस को प्रोसीड करो और ऑनलाइन मार्केटिंग के थ्रू ले जाओ। सो बिजनेस स्ट्रेटेजी में ये इतनी चीज़ें पहले क्लियर करना बहुत ज़रूरी होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर कहूँ तो अब हम जब स्ट्रेटेजी बिल्डिंग की बात करें तो मैं एक बिजनेस की बात करूँ, हम लर्न वन की बात करते हैं। उसका गोल क्या है? Learn One is a training portal where anyone can learn course in vernacular language for free. यानी फ्री में कोई भी कोर्स कोई भी लैंग्वेज में अगर आपको स्टडी करना है तो आप लर्न वन को प्रेफर करो। ये बिजनेस का गोल है और बिजनेस का नाम लर्न वन है। हम इसी बेसिक डिटेल्स को लेके एक स्ट्रेटेजीज बना रहे हैं बिजनेस की, जिसमें क्या क्या चीज़ें हमें आइडेंटिफाई करनी पड़ेगी। सबसे पहले आपको एक चीज़ ये क्लियर करनी पड़ेगी कि यूनिक सर्विस क्या होती है, कि आपको मार्केट में क्या स्टैंड आउट कर रहा है और क्या ऐसी चीज़ है जो आपको यूनिक डिस्क्राइब कर रही है in compare to competitor. Customer क्यों आपको चूज करेगा वो आपको पहले समझना पड़ेगा, जिसको यूनिक सर्विस कहा जाता है। अब हम एक शीट वाइज बिजनेस की स्ट्रेटेजीज को बिल्डअप करना है। जैसे यहाँ पर आप बिजनेस देख रहे हो, यहाँ पर गोल है, यहाँ पर बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स है और यूनिक सर्विसेज। तो इस तरीके से आप एक एक्सेल, एक्सेल की शीट बनाओ और उसमें आप, आप सबसे पहले अपने बिजनेस का नाम लिखो, उसका गोल आइडेंटिफाई करो। अब आप अपने बिजनेस की ऑब्जेक्टिव सर्विसेज आइडेंटिफाई करो। फॉर एग्जाम्पल ऑब्जेक्टिव्स एक हो सकता है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है और उससे भी ज़्यादा हो सकते हैं। डिपेंड्स ऑन द बिज़नेस कि आपके बिज़नेस के ऑब्जेक्टिव्स क्या है। अब क्या यूनिक सर्विस प्रोवाइड करो, ये भी मल्टीपल हो सकती है। और एट द एंड आप एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन अपने बिज़नेस को रिप्रेजेंट करने के लिए डिस्क्राइब करो तो वो ऑप्शनल मैं कहूँगा कि अगर आप करना चाहो तो कर सकते हो, जिसको डिस्क्रिप्शन कहा जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैं कहीं पे गार्डन में घूम रहा हूँ और मुझे कोई मेरे दूर के दोस्त या फिर रिलेटिव मिल रहे हैं और मुझे बिज़नेस को प्रमोट करना है तो मैं उनको मेरी ये सभी डिटेल नहीं करूँगा कि मेरा गोल ये है, मेरा ऑब्जेक्टिव ये है, यूनिक सर मैं एक छोटी सी डिस्क्रिप्शन वाली स्पीच बनाऊँगा और वो स्पीच को उनको डिस्क्राइब करूँगा, जिससे वो मेरे बिज़नेस अट्रैक्ट हो पाएँगे और आगे बढ़ेंगे। तो इस तरीके से आप एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन बना सकते हो और बहुत सारी ऐसी ऑनलाइन एक्टिविटीज़ होती है जहाँ पर आपको ज़्यादा चीज़ें लिखने की फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं करते, वहाँ पर आपको बहुत ही शॉर्ट वे में अपने बिजनेस को डिस्क्राइब करना होता है और बहुत ही लॉन्ग चीज़ यूज़र रीड करने के लिए हैबिचुएट भी नहीं होता है। तो बेटर है आप अपने बिजनेस के लिए एक शॉर्ट स्पीच भी रेडी करो, जिसको मैं डिस्क्रिप्शन कहूँगा। बट अगर ज़रूरी आप फिल नहीं करो, ऑप्शनल में रखता हूँ, अगर आप नहीं फिल करो ज़रूरी तो आप मत बनाओ, बट अगर आप बनाओगे तो कहीं ना कहीं वो आपके लिए बेनिफिट में होगा। तो इस तरीके से आप अपने बिजनेस की स्ट्रेटेजीज को बिल्डअप कर पाते हो। जब आप इतनी चीज़ें अपने बिजनेस के बारे में आइडेंटिफाई करोगे, तब आपने बहुत ही डेप्थ लेवल पे अपने बिजनेस को स्टडी किया और आपका पर्पस क्या है बिजनेस के थ्रू वो आप क्लियर कर पाओगे। सो, आप एक बिजनेस के गोल को आइडेंटिफाई कर पाओगे, आप अपने बिजनेस को हाई लेवल पे समझ पाओगे कि आपका बिजनेस क्या प्रोवाइड करना चाहता है एंड उसके लिए आप ऑनलाइन सूटेबल कौन सी एफर्ट होगी जिसके थ्रू आप लोगों के बीच में जाओगे वो फाइंड आउट कर पाओगे। So be ready for the customer strategies means कि अब जब हमने हमारे बिजनेस को प्रॉपरली स्टडी कर दिया तो अब हमारा टर्न है कि हम हमारी कस्टमर को समझे कि हमारा कस्टमर क्या प्रोवाइड करना चाहता है बाय द कस्टमर स्ट्रेटेजीज. आइए देखते हैं कि कस्टमर स्ट्रेटेजीज किस तरीके से वर्क करती है। इस वीडियो में हमने देखा building business strategies. Next video में हम देखेंगे building a customer strategies. Last video में हमने देखा था बिल्डिंग अ बिजनेस स्ट्रेटेजीज। इस वीडियो में हम देखेंगे बिल्डिंग अ कस्टमर स्ट्रेटेजीज। जैसे कि हमने लास्ट वीडियो के अंदर बिजनेस स्ट्रेटेजीज बिल्डअप कैसे करना है, क्या क्या उसमें पैरामीटर्स होते हैं वो देखा। इस वीडियो के जरिए हम देखेंगे कि हम कस्टमर स्ट्रेटेजीज कैसे बना सकते हैं। कस्टमर स्ट्रेटेजीज का मेन मतलब होता है कि हमें हमारे ऑडियंस को, हमारी कस्टमर को समझना है। क्यों? क्योंकि कोई भी बिजनेस का एक कॉमन रूल्स होता है। अगर ग्रोसरी बेचने वाला अपने कस्टमर की रिक्वायरमेंट को नहीं समझेगा तो वो कभी भी अपनी प्रोडक्ट और सर्विसेज को सही तरीके से बेच नहीं पाएगा या सही लोगों तक नहीं पहुंचा पाएगा। अगर अमेजॉन अपनी प्रोडक्ट और सर्विस या फिर फ्लिपकार्ट अपनी प्रोडक्ट और सर्विस गलत ऑडियंस के बीच में प्रमोट करते रहेंगे तो कभी भी उनकी प्रोडक्ट ना सही पर्सन तक पहुंच पाएगी या फिर ना सही पर्सन उनकी प्रोडक्ट तक पहुंच पाएगा, तो कभी सेल पॉसिबल ही नहीं होगा। इसलिए कस्टमर स्ट्रेटेजीज बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए देखते हैं कस्टमर स्ट्रेटेजीज क्या होता है, जिसके अंदर अगर मैं सिंपल टर्म्स में आपको बताऊं तो आपको आपका कस्टमर कहाँ मिल सकता है।
कि आप अपने कस्टमर को कहाँ से फाइंड आउट कर सकते हो, आपका कस्टमर कौन है, या फिर आपके कस्टमर की रिक्वायरमेंट क्या है। ये वो चीज़ें हैं जो आपको कस्टमर स्ट्रेटेजीज के अंदर जानना ज़रूरी है, क्योंकि मैं जब तक मेरे कस्टमर की रिक्वायरमेंट है समझूँगा तब तक मैं उसको प्रॉपर तरीके से मेरी प्रोडक्ट और सर्विसेज सेल नहीं कर पाऊँगा। जितनी आप कस्टमर के रिलेवेंट डिटेल्स को डेप्थ में जाके स्टडी करोगे उतने ही आपको ज़्यादा टारगेटेड ऑडियंस मिल सकती है। टारगेटेड ऑडियंस क्या होता है? टारगेटेड ऑडियंस का मतलब होता है कि ये एक ऐसी ऑडियंस की जो स्पेशली आपके बिजनेस से रिलेट कर रही है। वैसे आप पूरे मार्केट की बात करो तो हर बिजनेस हर कोई कस्टमर के लिए रिलेवेंट नहीं होगा। कुछ मेल के लिए होता है, कुछ फीमेल के लिए होता है, कुछ दोनों के लिए भी हो सकता है, एजेड पर्सन के लिए हो सकता है, कुछ यंगस्टर के लिए हो सकता है, कुछ चाइल्ड के लिए हो सकता है। तो आपको अपनी टारगेटेड ऑडियंस सिलेक्ट करनी पड़ेगी। कुछ एजुकेटेड के लिए हो सकता है, कुछ नॉन एजुकेटेड के लिए हो सकता है। तो आपको अपने टारगेटेड ऑडियंस को समझना पड़ेगा। जितना आप डेप्थ में जाके उनके बारे में अच्छे से स्टडी करोगे, अच्छी अंडरस्टैंडिंग अपने कस्टमर की बिल्डअप करोगे, उतना ही आप अपने टारगेटेड ऑडियंस के नज़दीक जाओगे। और ये चीज़ आप जितनी पर्सनलाइज करोगे, जितना आप अपने टारगेटेड ऑडियंस के क्लोज जाओगे और उनके बीच में सही चैनल के थ्रू मार्केटिंग करोगे, तो डेफिनेटली आपको सही रिजल्ट मिलेगा और अपने आप प्रोडक्ट को सही जगह तक पहुँचा पाओगे और सही लोगों के बीच में सेल कर पाओगे। कस्टमर स्ट्रेटेजीज के अंदर हमने अब तक देखा कि कस्टमर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कस्टमर यानी हमें पर्टिकुलर टारगेटेड ऑडियंस या फिर कस्टमर को फाइंड आउट करने के लिए थोड़ा टाइम भी देना पड़ेगा और मे भी हो सकता है कि हम कुछ कॉस्ट भी करें, बट जो भी हम टाइम या फिर हम जो भी कॉस्ट स्पेंड करें वो उसका मेन पर्पस है कि हम हमारी टारगेटेड ऑडियंस तक पहुँच पाए। तो जितना आप टाइम ये प्रोसेस के पीछे दे रहे हो उतने ही ज़्यादा आप अपने बिजनेस को पर्सनलाइज कर रहे हो, लोगों तक पहुँचाने के लिए एक स्ट्रेटेजी बिल्डअप कर रहे हो। तो ये ज़रूरी है। अगर आप ये सही तरीके से कर रहे हो तो डेफिनेटली आपके बिजनेस पे आप आने वाले फ्यूचर में अच्छा रिजल्ट गेन कर सकते हो। मैं ऐसा इंसिस्ट करूँगा कि आप कस्टमर स्ट्रेटेजीज बनाने के लिए प्रॉपर टाइम निकालो। भले आपका business in compare to other competitor आप थोड़ा देर से मार्केट में पहुंचाओ, बट आप अपने कस्टमर को समझो, क्योंकि मार्केटिंग का सबसे, मैंने जब पहले स्लाइड्स आपको दिखाई थी उसमें रूल्स ये था कि जो मेरे पहले के वीडियो थे अगर आप देखोगे तो आपको पता चलेगा कि मार्केटिंग का रूल्स क्या है कि अपने कस्टमर की रिक्वायरमेंट को समझो। तो पहले आपको अपने कस्टमर को समझना पड़ेगा, उसको ढूंढना पड़ेगा, उसकी रिक्वायरमेंट समझनी पड़ेगी और फिर सेल करना पड़ेगा। अगर आप ऐसे ही जाओगे तो आप अपने प्रोडक्ट को सही तरीके से सेल नहीं कर पाओगे। तो हमारा मेन गोल क्या है कि आइडेंटिफाई द कस्टमर, उसके बाद customer strategies can be more specific in the given time. यानी अगर आप प्रॉपर टाइम इसके पीछे निकालोगे तो आपकी स्ट्रेटेजी बहुत ही पर्सनलाइज होगी और आप अच्छी तरीके से कस्टमर को अंडरस्टैंड करोगे। जितना आप इसको अंडरस्टैंड करोगे उतना ही बेटर आप अपने बिजनेस को लोगों तक पहुँचा पाओगे। सो कस्टमर स्ट्रेटेजीज का मेन एक पर्पस होता है कि आप अपने कस्टमर के गोल को समझो कि कस्टमर की रिक्वायरमेंट क्या है।
Customer strategy should be specific, यानी कि अगर आप इसके पीछे टाइम दे रहे हो तो प्रॉपर टाइम निकाल के स्ट्रेटेजी बिल्डअप करो, क्योंकि आने वाले बिजनेस में आपको बहुत हेल्प आउट करने वाली है। जितना हो सके उतना अंडरस्टैंड करो और फिर स्टार्टअप करो, क्योंकि स्टार्टिंग करने में अगर आपने जल्दबाजी कर दी और कस्टमर को अंडरस्टैंड करने में गलती कर दी तो आप डेफिनेटली ना सिर्फ फेल होगे बट अपने बिजनेस में कॉम्पिटिटर बहुत पीछे रह जाओगे और आप टाइम और कॉस्ट दोनों बर्बाद करोगे उस सिचुएशन में। So strategy can be change later, यानी कि आप बाद में भी अगर स्ट्रेटेजीज को चेंज करना चाहो तो आप कर सकते हो। पहले एक इनिशियली स्ट्रेटेजी को स्ट्रॉन्ग वे में अंडरस्टैंड करके स्टार्टअप कर दो, फिर जैसे जैसे आप मार्केटिंग के चैनल्स यूज़ करते रहोगे, ऑडियंस के बीच में जाओगे, वैसे आपको पता चलता रहेगा कि क्या मेरे बिजनेस के लिए सही है, क्या मेरे बिजनेस के लिए सही नहीं है। सो, कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो कस्टमर सेगमेंट को अंडरस्टैंड करने के लिए आपको अपने आप से पूछना है कि आपका कस्टमर जो है, आप क्या चीज़ लेके आपके कस्टमर के बीच में जाना चाहते हो, यानी जो टारगेटेड ऑडियंस है उसके बीच में आप क्या लेके जाना चाहते हो, आपके टारगेटेड ऑडियंस की रिक्वायरमेंट क्या है, आप उसको किस तरीके से वो चीज़ बेस्ट मीडियम के जरिए उस तक पहुंचा सकते हो। ऐसे कुछ क्वेश्चन के आंसर आप पहले डिसाइड करो, अपने आप से पूछो एंड then customer strategies को बिल्डअप करने के लिए आ जाओ, क्योंकि कस्टमर स्ट्रेटेजीज बिल्डअप करना हमारा अल्टरनेटिव गोल ये रहेगा कि हम कस्टमर के सेगमेंट को फाइंड आउट करें कि कौन सा ऐसा कस्टमर का सेगमेंट होगा जो हमारे बिजनेस के लिए सही होगा। सो, मैंने कस्टमर स्ट्रेटेजीज और कस्टमर सेगमेंट को सेगमेंट्स को आइडेंटिफाई करने के लिए आपके लिए एक एक्सेल शीट बनाई हुई है, जहाँ पर आपको बेटर बिजनेस के बारे में अंडरस्टैंडिंग हो गई, आप अपने कस्टमर स्ट्रेटेजीज को बिल्डअप कर पाओगे और as well as customer segment को आप ऐसे आइडेंटिफाई कर पाओगे। तो बिल्डिंग द कस्टमर स्ट्रेटेजीज, हम ये चीज़ प्रैक्टिकली देख रहे हैं। तो हम एक्सेल शीट पे आ गए। देखो, सबसे पहले कस्टमर स्ट्रेटेजी हमें बिल्डअप करनी होती है। फॉर एग्जाम्पल, थोड़ी चीज़ें मैं आपको रिवाइज कर देता हूँ कि बिजनेस स्ट्रेटेजीज के अंदर क्या था। तो जो बिजनेस स्ट्रेटेजीज थी उसमें बिजनेस का नाम, गोल, उसका ऑब्जेक्टिव, उसकी यूनिक सर्विसेज और एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन अगर ऑप्शनल था, अगर आप रखना चाहो तो रख सकते हो। इसी बिजनेस को अब मैं फर्दर प्रोसीड कर रहा हूँ कि for example learning made easy any time anywhere, ये उसके ऑब्जेक्टिव है। अब कस्टमर स्ट्रेटेजीज के अंदर आपको अपने कस्टमर के बारे में समझना है कि आपका कस्टमर जैसे कि IT person interested in C, C plus plus, Java, non IT person particular course में इंटरेस्टेड होगा और अदर जो होगा वो डिजाइनिंग और एटसेट्रा कोर्स के अंदर इंटरेस्टेड होगा जो नॉन टेक्निकल है और अदर फील्ड से बिलोंग कर रहा है। तो उसमें कस्टमर की नीड क्या है, जो यानी हमारा पहला कस्टमर होगा उसकी रिक्वायरमेंट रहेगी कि वो प्रैक्टिकल नॉलेज एक्सपेक्ट करेगा। जो सेकंड कस्टमर होगा उसकी रिक्वायरमेंट रहेगी उसको कंसेप्चुअल नॉलेज चाहिए, और थर्ड जो हमारा कस्टमर है वो क्रिएटिव चीज़ें सीखना चाहता है। मैंने एक लर्न वन बिजनेस के लिए पर्टिकुलर ये सब चीज़ें आइडेंटिफाई किया। आप अपने कस्टमर को अपने बिजनेस और अपनी प्रोसेस को ध्यान में रखते हुए फाइंड आउट कर सकते हो। एंड एट द एंड आपको ये समझना है कि कौन से डिजिटल मीडियम के थ्रू आप जाओ तो आपको पर्टिकुलर कस्टमर की आप रिक्वायरमेंट को सेटिस्फाइड कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे IT person चाहिए तो मुझे गूगल सर्च के थ्रू जाना पड़ेगा, अगर मुझे नॉन आईटी पसंद है तो फेसबुक, ट्विटर, ब्लॉग या फिर एटसेट्रा। ये मैंने अप्रोक्सीमेट यहाँ पर मीडियम लिखे, बट आपको अपने कस्टमर के मुताबिक ये चीज़ ढूंढनी पड़ेगी कि आपके कस्टमर कौन सा डिजिटल मीडियम यूज़ करें और उसके थ्रू अगर आप जाओ तो आप उन तक पहुँच सकते हो। तो जब आप एक कस्टमर स्ट्रेटेजीज के अंदर इतनी चीज़ें एक बिजनेस के लिए फिलअप करोगे तो बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपकी कस्टमर के बारे में क्लियर हो जाएगी। अब आपको जब बेसिक चीज़ें पता चल गई तो उसी चीज़ को आपको कस्टमर सेगमेंट में कन्वर्ट करना है। हर जो कस्टमर, जो नो योर कस्टमर मैंने लिखा है यहाँ पर कि आप अपने कस्टमर को समझो, जो भी आपका कस्टमर है पर्टिकुलर हर एक कस्टमर के लिए आप सेगमेंट बना सकते हो और उसके लिए प्लान अप कर सकते हो। तो कस्टमर सेगमेंट में मैं आईटी पर्सन के लिए प्लान अप कर रहा हूँ। सबसे पहले आप देख सकते हो, सबसे पहले मैंने लिखा है नो योर कस्टमर. उसके बाद उसमें नीड क्या थी कस्टमर की, तो उसको प्रैक्टिकल नॉलेज चाहिए था। तो बिजनेस गोल क्या था मेरा, मैं प्रमोट करना चाहता था कोर्स को, और दूसरा है कि मुझे अगर ऑर्गेनिक वे में जा रहा हूँ, अगर सोशल मीडियम के थ्रू जा रहा हूँ, तो मेरा ये पर्टिकुलर गोल है। अब एक कॉमन गोल जहाँ पर यूज़र की रिक्वायरमेंट क्या जाती थी कि उसको प्रैक्टिकल नॉलेज चाहिए और उसको क्या चाहिए, क्वालिटी सर्विसेज कि जैसे कि जहाँ पर एक कंपनी यानी कि बिजनेस और कस्टमर की नीड कॉमन मैचअप होती है, यानी कॉमन प्लेस पे मैच होती है, उस जगह को मैं कॉमन गोल कहूँगा। तो जहाँ पर बिजनेस भी प्रैक्टिकल नॉलेज प्रोवाइड कर रहा है, कस्टमर की रिक्वायरमेंट भी प्रैक्टिकल नॉलेज थी, क्वालिटी सर्विसेज बिजनेस भी प्रोवाइड कर रहा है और कस्टमर की भी रिक्वायरमेंट थी। उसके बाद आपको केपीआईएस को ध्यान में रखना पड़ेगा। केपीआईएस होता है की परफॉर्मेंस इंडिकेटर। की परफॉर्मेंस इंडिकेटर को मैं गोल कहूँगा कि इतना अगर परफॉर्मेंस आप हासिल करो तो ये आपके बिजनेस के लिए जरूरी है। For example number of visitor in a day, कितने नंबर ऑफ विजिटर आने चाहिए, की परफॉर्मेंस इंडिकेटर। अगर इतना मिल रहा है तो आपका परफॉर्मेंस सही जा रहा है। तो की परफॉर्मेंस इंडिकेटर होता है कि जो आपके बिजनेस के लिए एक परफॉर्मेंस पैरामीटर डिसाइड करता है, जिसको आप ध्यान में लेके अपने बिजनेस को प्रोग्रेस की साइड ले जाते हो। की परफॉर्मेंस इंडिकेटर में नंबर ऑफ विजिटर एक दिन में विजिट करने जाए, फॉर एग्जांपल। दूसरा की परफॉर्मेंस इंडिकेटर है कि 100 शेयर्स आपको फेसबुक पे और 100 फॉलोअर्स आपको ट्विटर पे मिले। तो ये आप गोल लेके आप चल रहे हो और उसको पर्सपेक्टिव से आप आगे बढ़ रहे हो, बट एक्चुअली आपको मिल रहे हैं 500 विजिटर इन अ डे और 100 फॉर ईच, यानी जो आप टारगेट कर रहे हो वो आपको मिल रहा है। तो ये एक्चुअल डिटेल्स है जो अभी वर्क कर रहे हो और आपका परफॉर्मेंस इंडिकेटर ये है। तो आप अपने एक पर्टिकुलर कस्टमर को टारगेट करके ये सारी आपकी मार्केटिंग, जो ऑनलाइन मार्केटिंग अप्रोच है उसको डिसाइड कर सकते हो कि आपका गोल क्या है, आपके कस्टमर तक आप क्या चीज़ लेके जाना चाहते हो, ये सब चीज़ आप कस्टमर सेगमेंट के थ्रू आइडेंटिफाई कर सकते हो और प्रोसेस को फॉलो कर सकते हो। तो इस तरीके से हम कस्टमर सेगमेंट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो कस्टमर सेगमेंट बनाने के बाद at the end for each audience strategy should be different and so understanding of the customer segment very important. यानी कि हर एक ऑडियंस के लिए जो स्ट्रेटेजी रहेगी वो डिफरेंट रहेगी। हम जो भी जैसे अगर IT person है, नॉन IT person है या फिर अदर फील्ड के कोई लोग, तो उन सभी के लिए जो मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज अप्लाई करेंगे, जो कस्टमर स्ट्रेटेजीज हम बिल्डअप करेंगे, जो उनका सेगमेंट के हिसाब से हम अलग अलग प्रोसेस को अप्लाई करेंगे, वो सब चीज़ें अलग अलग रहेगा। सो हमें हमारे कस्टमर सेगमेंट को अंडरस्टैंड करना है और हमें इस तरीके से फिर मार्केटिंग के लिए प्रोसीड करना है। सो, इस तरीके से हम पूरी कस्टमर स्ट्रेटेजीज को बिल्डअप कर सकते हैं। इस वीडियो में हमने देखा बिल्डिंग का कस्टमर स्ट्रेटेजीज। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे building marketing strategies. Last video में हमने देखा था बिल्डिंग कस्टमर स्ट्रेटेजीज। इस वीडियो में हम देखेंगे बिल्डिंग मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज। इसको मैं फाइनल स्टेज कहूँगा ओवरऑल स्ट्रेटेजीज का, कि जब हमने हमारे बिजनेस को स्टडी कर लिया है, हमारे कस्टमर सेगमेंट को स्टडी कर लिया है और हमने उनके लिए प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग बिल्डअप कर लिया और प्रॉपर हमने उनके लिए स्ट्रेटेजीज बना ली कि हमारा बिजनेस क्या है, हमारे कस्टमर की रिक्वायरमेंट क्या है। Now it's time कि हम उनके बीच में किस तरीके से जाएंगे। Among all the marketing channels जो हमारे पास मार्केटिंग मीडियम्स अवेलेबल है, उसके थ्रू हम किस तरीके से प्लान अप करें तो हम सही तरीके से हमारे कस्टमर तक पहुंच सकते हैं। So marketing strategy should be specific. जैसे कि कस्टमर और बिजनेस रिक्वायरमेंट को समझने के बाद it's time to understand the marketing strategy, जिसके अंदर मार्केटिंग स्ट्रेटेजी बहुत ही स्पेसिफिक होनी चाहिए। जो हर एक सेगमेंट हमने आइडेंटिफाई किया है, हमारी हर एक मार्केटिंग एक्टिविटीज़ जो हमारे बिजनेस की पर्टिकुलर प्रोसेस को लेके हम कर रहे हैं, वो process wise online marketing strategies होगी, वो स्पेसिफिक होनी चाहिए, अलग अलग होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि एक ही स्ट्रेटेजी में हर एक जगह पे अप्लाई कर रहा हूँ और रिजल्ट लेने की कोशिश कर रहा हूँ, तो माइट भी मुझे इतना स्पेसिफिक रिजल्ट नहीं मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे अलग अलग ऑडियंस की अलग अलग रिक्वायरमेंट होती है। हमने लास्ट कस्टमर सेगमेंट के अंदर समझा कि किस तरीके से अलग अलग रिक्वायरमेंट के मुताबिक अलग अलग कस्टमर को ट्रीट किया जाता है और हमें उनके बीच में अलग अलग तरीके से जाना होता है। तो हमारी मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज भी उन अलग अलग ऑडियंस के लिए अलग अलग रहेगी। क्यों? क्योंकि जो इलेक्ट्रॉनिक सेगमेंट में है उसको मैं इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के ज़रिए मार्केटिंग करूँगा, और जो अदर पर्सनल यूज़ के लिए प्रोडक्ट है या फिर क्लोथ्स है तो उनको मैं उस प्रोडक्ट को लेके मार्केटिंग करूँगा। और अलग अलग सेगमेंट के लोगों तक पहुंचने के तरीके, उनको उनको प्रोडक्ट डिस्प्ले करने के तरीके भी अलग अलग होते हैं। तो आपको बहुत ध्यान रखना है कि हर कस्टमर सेगमेंट को हमें बहुत ही डिफरेंट तरीके से मार्केटिंग एक्टिविटी के थ्रू प्लान अप करना है। जैसे कि हमारे पास, हम ये पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि हमारे पास own media, paid media, earn media और शेयर्ड मीडिया है। ओन मीडिया वो जो हमारी वेबसाइट और ब्लॉग है, पेड मीडिया जहाँ पर हम पे करते हैं। अर्न मीडिया का मतलब होता है कि जो हमारे सोशल काउंट्स, जो लाइक्स और कमेंट जो हम परचेज नहीं कर सकते, हम बना नहीं सकते, जो रियली हमें हमारी हार्डवर्क से हार्डवर्क से अर्न करने पड़ते हैं, जिसको अर्न मीडिया कहा जाता है और शेयर मीडिया जिसको मैं सोशल मीडिया कहूँगा, जहाँ पर हम बहुत सारे वायरल मैसेजेस वगैरह करते हैं और लोगों को हमारी प्रोडक्ट और सर्विसेज के बारे में अवेयर करते हैं। तो हमने एक क्विक रिकैप देखा कि मीडियाज़ कैसे काम करते हैं। तो हमें जब भी किसी कस्टमर सेगमेंट को अंडरस्टैंड करो, अब मैंने मेरे बिजनेस को तो स्टडी कर लिया है, लास्ट में मैंने कस्टमर सेगमेंट बनाया था, अब मुझे उस कस्टमर सेगमेंट को और ये इनमें से मैं जो भी मीडिया यूज़ कर रहा हूँ मुझे इसको प्लान अप करना है कि मैं किस तरीके से वो पर्टिकुलर कस्टमर तक मार्केटिंग की एक्टिविटी के जरिए पहुँचूँगा। तो ये डिस्क्राइब करने के लिए मैंने यहाँ पर एक मार्केटिंग स्ट्रेटेजी के लिए एक एक्सेल की शीट बनाई है, जिसके अंदर बिजनेस गोल हमने जो हमारे कस्टमर को समझा था वो, अब डिजिटल मीडियम कि जिसके मुझे कौन से मीडियम के थ्रू जाना, फॉर एग्जांपल ट्विटर, फेसबुक या लिंक्डइन, और उसमें मैं पेड मीडिया के लिए क्या-क्या चीज़ें यूज़ करूँगा, अर्न मीडिया में मैं क्या-क्या एक्टिविटी करूँगा, ओन मीडिया में क्या करूँगा और शेयर मीडिया में क्या एक्टिविटी करूँगा, ये सभी चीज़ों को मुझे यहाँ पर ट्रैक करना है। जब हमने हमारे बिजनेस को समझ लिया कि हमारा बिजनेस का अंडरस्टैंडिंग था, हमने हमारे कस्टमर को समझा, हमारी ऑडियंस को समझा और उसके लिए हमने एक सेगमेंट बनाया। अब हमारा गोल है कि हम उसको प्रॉपर चैनल के थ्रू उस तक पहुँचे। तो आइए हम बिल्डिंग मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज वर्कशीट से अंडरस्टैंड करते हैं कि मैंने एक्सेल शीट में थोड़े बहुत पॉइंट्स यहाँ पर आपके लिए हाईलाइट किए हुए हैं। यहाँ पर बिजनेस स्ट्रेटेजीज को हाईलाइट किया था इस तरीके से। फिर हमने समझा था कस्टमर स्ट्रेटेजीज क्या है, कस्टमर के सेगमेंट को स्टडी किया था और कस्टमर स्ट्रेटेजीज को स्टडी किया था। अब हम देखते हैं मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज में क्या-क्या चीज़ें होती है। सबसे पहले हमारा बिजनेस का जो गोल हम आइडेंटिफाई कर चुके हैं, हमारा customer for example IT person जो इंटरेस्टेड है C, C plus plus, P H P और जावा के अंदर। उसके बाद है डिजिटल मीडिया, जिसके अंदर मैं इस पर्टिकुलर कस्टमर को टारगेट करने के लिए मैं ट्विटर, फेसबुक या लिंक्डइन, ये मेरा कस्टमर है, उसको जो प्रैक्टिकल नॉलेज चाहिए वो मुझे ये मीडियम्स के थ्रू पहुंचाना है। अब उसके लिए मेरे पास कितने मीडियम अवेलेबल है, डिजिटल मीडिया में ये चूज़ कराओ, बट उसके लिए मेरे पास paid media, earn media, own media और शेयर मीडिया है। मैं या तो कोई पेड कैंपेन रन कर सकता हूँ जो गूगल एडवर्ड्स और फेसबुक में होता है, तो उसके डिटेल मुझे यहाँ पर लिखनी। अगर मैं ये पर्पस सॉल्व करने के लिए कोई पेड कैंपेन बना रहा हूँ जो ट्विटर, फेसबुक या लिंक्डइन से रिलेट कर रहा है तो मैं यहाँ पर लिखूंगा, नहीं है तो not applicable, क्योंकि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर मीडियम के लिए या फिर हर डिजिटल जो हमने फील्ड चूज़ किया, डिजिटल वे हमने जो चूज़ किया है उसके लिए हर एक मीडियम के अंदर हमें कैंपेन रन करना है। नहीं, अगर ज़रूरी नहीं है तो आप नहीं रन कर सकते। पेड में अगर रिक्वायर्ड है तो रन करो। अर्न के अंदर आप कुछ एक्टिविटी परफॉर्म कर रहे हो तो आप यहाँ पर डाल सकते हो। ओन मीडिया के लिए कुछ एक्टिविटी कर रहे हो तो यहाँ पर शेयर करो, और शेयर मीडिया, सोशल मीडिया पे कुछ एक्टिविटी कर रहे हो तो यहाँ पर डालो। तो आपको पता चलेगा कि आप एक टारगेटेड जो आपका कस्टमर है, टारगेटेड ऑडियंस है, उसके गोल को एकम्प्लिश करने के लिए आप क्या-क्या मीडिया यूज़ कर रहे हो, क्या-क्या एक्टिविटीज़ कर रहे हो। तो इस तरीके से आप अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज को बिल्डअप कर सकते हो। अब जब वंस आप एक छोटे से बजट के साथ यहाँ पर वर्क कर रहे हो तो एक बार एग्जीक्यूशन कर लो और चेक करो कि आपको कितना रिजल्ट मिल रहा है, और अगर रिजल्ट अच्छा जा रहा है तो आप इसको कंटिन्यू करो, इसको रेगुलर इंप्रूव करते रहो। बट अगर रिजल्ट में प्रॉब्लम है तो आप वापस आ जाओ, उसको चेंज करो, नए मार्केटिंग मीडियाज पसंद करो, again paid, earn, own and shared media के अंदर एक्टिविटी करो और आगे बढ़ो। तो इस तरीके से हम हमारी मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज को बिल्डअप कर सकते हैं। आप ये एक्सेल शीट को यूज़ कर सकते हो। अब मार्केटिंग चैनल्स, जो कि मैं आपको बताऊँ कि अभी राइट now हमारे पास बहुत सारे चैनल्स अवेलेबल है जो मार्केट में अभी रन हो रहे, बहुत सारे बिजनेस यूज़ करें। बट जब आप इनिशियल लेवल पे स्टार्टअप करो तो शायद आप सारे चैनल्स एक साथ यूज़ नहीं कर पाओगे और माइट भी आपके पास बहुत ही कम ऑप्शन होंगे जिसके थ्रू आप स्टार्टअप करो और अपने मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव्स को एकम्प्लिश करो। बट धीरे धीरे आपको एक एक मार्केटिंग मीडियम्स को यूज़ करना है और जैसे आप यूज़ करते जाओगे आपको बहुत सारे डेटा, बहुत सारे रिव्यूज़ मिलते जाएंगे, उसको फॉलो करते रहो, एनालिसिस करो और फिर दोबारा मार्केटिंग कैंपेन्स को रिवाइज करके रन करते रहो, तो आपको बेटर रिजल्ट मिलेगा। बट आपको थोड़ा फ्लेक्सिबल रहना पड़ेगा कि अगर आप ऐसा सोच, सोचो कि मैं एक ही मीडियम के थ्रू बार बार जाऊंगा तो नहीं चलेगा। जो आपको अभी रिजल्ट दे रहा है उसको और बेहतर, बेहतरीन तरीके से यूज़ करो, जो रिजल्ट नहीं दे रहा है उसको नहीं यूज़ करना है। यानी जहाँ से आपको रिजल्ट मिल रहा है वो मीडियम्स को पकड़ के रखना है आपको। तो मार्केटिंग चैनल्स आपके पास बहुत सारी होगी, आपको हर वक्त आपके ऑडियंस को फाइंड आउट करते रहना पड़ेगा, ऑब्जेक्टिव्स को आपको ढूंढते रहना पड़ेगा, यानी हर वक्त आपको नई नई जो ऑडियंस होगी उनको फाइंड आउट करते रहना पड़ेगा, नई नए ऑब्जेक्टिव्स आपको ढूंढने रहना पड़ेगा, नई नई चैनल्स आपको फाइंड आउट करती रहनी पड़ेगी। थ्रू आउट द जो DEGETEAL MARKETING का जो हम वे चूज करें उसमें ये चीज़ें कंटिन्यूस होती रहेगी। ये कभी ऐसा नहीं कि एक बार कर लिया तो हो गया ठीक है, ये आपको कंटिन्यूस करना पड़ेगा, कंटिन्यूस सोचना पड़ेगा, तब जाके आप किसी एक या दो ऐसे चैनल्स आपको मिलेंगे जिसके थ्रू आप बेहतरीन रिजल्ट लेते रहोगे और उसको ज़्यादातर इंप्रूव करते रहना है। अगेन ऑडियंस को फाइंड करो, ऑब्जेक्टिव्स देखो, अगेन नई चैनल के थ्रू जाओ। ये मेन आपके कंटिन्यूस एक्टिविटी रहेगी जो आपको थ्रू आउट मार्केटिंग स्ट्रेटेजी पे करना है। तो ये एक फाइनल स्टेज है ऑल द स्ट्रेटेजीज का। मैं बताऊँ तो हम एक ऐसा फाइनल टुकड़ा है जिसको आप ज्वाइंट कर दोगे तो आपका पूरा फ्लो रेडी हो जाएगा। अब आप मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज को अगर प्लान अप करो तो आप ऑल सेट हो, रेडी हो कि आप जाओ और सक्सेस हासिल करो। और अगर आप प्रॉपरली ये चीज़ कर रहे हो टाइम निकाल के तो डेफिनेटली आप एक अच्छी हाइट ऑफ सक्सेस पे पहुंच सकते हो, जहां से आप अपने बिजनेस को अच्छे लेवल तक पहुंचा सकते हो। सो, जो मैंने वर्कशीट तीनों बिजनेस, कस्टमर और मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज के अंदर बताई, उनको बेटर डेटा फिलअप करो, उनको रिव्यू करो, फिर मार्केटिंग कैंपेन के लिए जाओ तो शायद आपको रिजल्ट ज़्यादा मिलेगा। जो मैंने आपको ये तीनों डॉक्यूमेंट यहाँ पर बताए, जो बिजनेस के लिए, कस्टमर के लिए या फिर हमने मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज के लिए यूज़ किया, वो एक्सेल शीट अगर आपको डाउनलोड करनी है तो आप लर्न वन की वेबसाइट पर से डाउनलोड कर सकते हो। Thank you so much for watching this video.
इस वीडियो में हमने देखा building marketing strategies. Next video में हम देखेंगे important terminologies in DEGETEAL MARKETING.